हलो दोस्तों कैसे हो आप सब ठीक है सबसे पहले जो मैं यह कहना जाओगा कि अपना पुरा ख्याल रखें और सभी प्रिकोशनरी मेजर अभी भी फॉलो करें ठीक है कोरोना वायरस नहीं गया है तो चलो दोस्तों आपका नॉवेंबर 2020 के लिए इस पॉर सी ए इंटर के लिए मेरा अलग से लेक्चर आएगा पर फॉर सी ए फाइनल आई होब कि यहां पर आप अमेंडमेंट्स की रहा देख र हो गया है इसमें मेरा रेगुलर कोर्स फास्ट्रैक कोर्स या बूसेर कोर्स यह सभी स्टुडेंट्स जारा देख रहे हैं वention तो मैं सबसे पहले खेया है कि मुझा सबयारी अबड़ेट्स का वैट कर रहा हूं मेरी अमेंडमेंट्स अब रेडी है नोट्स रेडिया लेक लेकिन मैं institute की statutory updates का वेट कर तो जैसे statutory updates आ जाएगी उसके दो दिनों बाद मेरे amendments के real lecture चालो हो जाएगी लेकिन फिर यह lecture की इस बात के लिए है तो यह बेटा मैं आपको कहे दू composition levy में पूरा chapter restructure किया गया है composition levy amendments ज्यादा नहीं है दो ही definition amended है पर पूरा chapter restructure किया है कुछ definitions थोड़ी बहुत change की गई है और अगर आपको याद होगा तो composition levy chapter में जो service provider के लिए 50 लाग की skim by notification थी वो notification merge करके उन्होंने section 10 to A में add कर दिया है तो उसको section में लाया है और accordingly restructure किया है पूरा chapter तो बेटा मैं यह चाओगा कि यह chapter आप फिर से देखो क्योंकि वो अलग से amendment म questions भी मैं आपके साथ solve करूगा तो पहले दो lecture जो रहेगे यह amendments के composition levy के रहेगे actually देखा जाया तो यह amendment का part नहीं है यह chapter में पूरा revise कर रहा हूँ जिसमें amendments भी cover होगी और जो chapter restructure हुआ वो भी cover किया जाएगा ठीक है दोस्तों तो अब यहाँ पे मैं यह composition levy का chapter start कर रहा हू अब यह जो दो lecture से बेटा है यह दो lecture मैं regular class के आपको दे रहा हूँ I repeat आज मैं पहला lecture upload करूगा कल मैं दूसरा lecture upload करूगा तो यह regular class के lecture upload कर रहा हूँ जो start से लेके end तक पूरा link में आपको फिर से लाएगा हो सकता है कि students को यह lecture थोड़ा slow लगे तो वो 1.5 की speed में दे सकता है और आपको यह भी बात कर दूँ कि आज का पहला lecture जो हो सकता है यह आपका ऐसा लगे कि यह तो सब कुछ हो गया है तो आप उसको fast forward कर सकते हों क्योंकि aggregate turn or turn or in state और यह जो definition वाला पार्ट है उसमें कोई amendment नहीं जब composition भी start होगी तो दिरे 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 amendments आती जाएगी तो आप fast forward करके पूरा देखो तो ज़्यादा अच्छी बात है लेकिन जो दूसरा session आएगा मेरा उसमें main आपको पता चलेगा कि कहां कहां changes हुए है और कहां किस तरह से restructure किया गया है जब service provider की composition लेवी इसके साथ merge की जाएगी ठीके दोस्तों तो चलेएं हम start करते हैं यह दो lectures जो है composition levis related आप complete कर दो इसकी notes जो है regular class की notes description column में आपको link मिल जाएगी वहाँ से आप download कर सकते हो मैं यह suggest करूगा कि उसका print out निकाल लेना तो print out निकाल के आपको कुछ लिखना हो तो आप लिख सकते हो लेकिन yes उसकी note description column में आपको मिल जाएगी ओके आप कोई भी comments के लि तब तक आते हैं तब तक यह composition levy chapter तो हम खतम कर देते हैं composition levy chapter for CA final और inter के लिए किस तरह से आएगा मैं आगे आपको बता होगा लेकिन अभी यह final students के लिए यह खतम कर देते हैं और बात में जैसे statutory updates आएगी तो मेरा lecture जो है amendment का आगे के lectures कम चालू हो जाएगी और सभी amendments April में जिन्होंने यहां पर यह मेरा November का lecture बाय किया हो तो उनका मैं already cover कुछ कर चुका हो तो वह lectures उनको अभी दे रहा हो तो उन्होंने नहीं भी देखा तो भी चलेगा जो 15th April 2020 के बाद जिन्होंने purchase किया है especially for November 20 amendment lectures लेकिन मैं सबको यह suggest करूगा कि यह सभी lectures देख ले कि सभी तो revision भी हो जाएगा अच्छे से थोड़ा fast video में देख ले तो अच्छे से revision हो जाएगा आपका और definitely आपको काम आएगा ठीक है तो November 2020 के जो जिसने amended lectures लिये है regular class या fast track class November 20 के इसाब से वो नहीं भी देखा तो चलेगा पर मैं strongly suggest करूगा कि सभी लोग यह दो lectures देखि यह एक बार अच्छे से revision हो जाएगी और इस बार आपके exam में question आने के पुरे-पुरे chances है तो चलो दोस्तों start करते है lecture इसके बाद मैं lecture attach करूगा जो मैंने regular class में लिया है तो वो lecture हम देखेंगे और उसके बाद में discussion को आगे पढ़ाएगे are you ready? चलो start करते हैं चलिए अब एक नया चाप okay concept हम पढ़ेंगे composition levy हमने last discussion में definitions देखा okay अभी हम देखेंगे composition levy यह composition levy concept क्या है यह अगर simple meaning देखा जाए तो living tax I repeat living tax okay at composite rate and I put together everything और आपके वोपर tax लगाए जा रहा है इसे हम कहते है composition levy थोड़ा इसको समझाने की कोशिश करता हूँ इसको समझाने के लिए एक funny example लेता हूँ okay funny example लेता हूँ और यह funny example से एक concept को आपको समझाने की कोशिश करता हूँ जैसे GST में थ्रेशोल होते है थ्रेशोल होते है मतलब basic exemption होते है और GST में वैसे तो start वा तब 20 लाग के basic exemptions है लेकिन कुछ केस में 10 लाग और कुछ केस में 40 लाग इसके ओपर हम discussion करेंगे in the chapter of registration बहुत detail में discussion करेंगे don't worry for that ठीक है तो वो बात ही regarding to registration चलिए discussion को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं अब हुआ क्या बेटा यहाँ पर composition levy जो है यह threshold के बाद आती है ठीक है तो threshold हो या composition levy हो यहाँ पर सवाल यह उड़ता है कि यह ऐसे type के concept क्यो लाए जाते है एक funny example लेके मैं आपको यह समझाना चा होगा अब बिटा समझ लो यहाँ सामने एक वड़ा पावाला है ओके यह हमारे क्लास के सामने वड़ा पावाला है वो बड़ा पाव सेल कर रहा है अब छोटा चोटा आदमी है small business very small business man अपना ठेला लेके आता है रोच का कुछ 500-600 रुपए का बिजनस करता है चले जाता है कैसे तुभी अपनी दिन भर की रोटी कमाता है ठीक है अब imagine करो यह threshold नहीं होते है यह इस type की composition ले भी नहीं होते है तो law कैसा होता अब section 7 अगर आप देखते हो section 7 में supply means all form of supply of goods or services okay such a sale, transfer, water, exchange, lease, rental, disposal made or agree to be made for consideration in the course of business okay so it's a big sale आप वह वड़ा वाला वड़ा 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 वाल सेल कर रहा है okay तुभा एक GST officer चलेगा GST officer ने वड़ा वाली को पुछा कि क्या उप कोई GST प्रे करते हो the big वड़ा ने क्या हम GST ना प्रे करे क्या हम GST ना प्रे करे तो आफिसर ने का नहीं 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 आप तो यह सेल कर रहे हो और के गुड़्स है और यह इन दा कोर्स आप बिजनेसे इसके पर जियस्टी देना पड़ेगा तो उसे वड़ा पावाले ने का कि भाई सर्जीव मैं छोटा आदमी हूं एक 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 दिन का चार सो पांसो करने वाला है उसने का नहीं नहीं आपको तो टैक्स देना पड़ेगा तो वड़ा पावाले ने का कि सर्जी हमारे लिए टैक्स देना पॉसिबल नहीं है ना जी ना हम तो टैक्स नहीं देंगे आपको तो अब इसने भी ठान ली कि यह तो वड़ा पावाले से टैक्स लेक कि उसने कच्रे के इसमें देखा कि कितनी प्लेट बनती है क्या है उसके बेसिस पर अपना असेस्मेंट कंप्लेट किया और अपना असेस्मेंट कंप्लेट करके अब वो नोटीज जो है वो शो कॉस नोटीज आपके अगेंस में बना रहा है अब आपके अगेंस में मतलब वाड़ वाले की तिसने नाहिए लेवाट पाव इस अब नहीं से सेल ट्रांसरबार ट्रेशन इन दो कॉर्स अब बिजनेस, इमेजिन करना कोई थ्रेशोल नहीं है, कोई पॉजिशन लेवी नहीं है। तो हम आपसे जीस्ट क्यों नाले। इस पर भी बात चालो है। यह तीन चार पेजिस की नोटीस बनाया औरो वड़ा पावाली को सव कर दिया वड़ा पावाली को समझा नितिए तब तक किस्टमा आ गया उसने एक वड़ापा वड नोटीस पी दे दिया चलो, यह भी पेच काम आगया, वड़ाप वाले ने सूचा, यह भी पेच काम आगया, और वो नोटिस उसको दे दिया, अब बात को समझ रहा हूँ, ठीक है, तो अब यह सवाल यहाँ पे सामने आता है, देन से सुनिये का मेरी बात को, ओके, वड़ाप वाले के लिए प्रैक किया, प्रिंटऊ न लेंके लिएट, टैक्स लिएट, अर यह सब कंपलाइंस करने के लिए, और यह सब compliance करने के लिए कि 20,000 रुपे मैंने का एक अकाउंटेंट लगा है, अरे कमाई तो कुछ नहीं 20,000 रुपे का अकाउंटेंट लग गया, GST R1, GST R2, 3, 3B, यह सब GST के फॉर्म बनने के लिए और कोई consultant को अपाइंट करें उसको फीज दें, यह प्रैक्टिकली पॉ अब officer recovery के लिए आगया, officer ने का ने नी नी आपसे तो recovery करके लूगा, जितने भी वड़ा पाउ थे वो गॉन्फिसकेट कर लिए, यहाँ पर non-durable goods करेगा क्या गॉन्फिसकेट करके, पर चलो imagine कर लेते हैं कि वड़ा पाउ जो है उसने confiscate कर लिए और वो ठेला भी महाराश्टर का जैसे देली में छोले बटूरे है तो हमें एक्जामपल वड़ा पाउ का ले रहे है ठीक है तो वो सब कुछ लेके गया और के वड़ा पाउ बैठा था फिर उसकी यहां पर उसने भी मतलब बात इगो पर आगी उसका हंकार जाग गया अब उसने का कि मैं तो भी ढूंड़ा कि पुनय का कौन सा अच्छा कंसल्टंट है तो जो मुझे एपिल के लिए एयलप करेगा उसने सर्च किया उसको कि एकनसल्टंट क का नाम पाता चला मैं मेरी बात कहां करर हो मैं तो एक्जाम्पल ले रा हूं तो अब उसने अच्छा कंसल्टंट्टं का ऊ हो जाएगे उसने का साब यह रहा ब्लैंक चेक आपको जो फीज लेनी है ले लो ओके एक लाग दो लाग पांच लाग दस लाग आपको क्या पर अब मैं केस तो लड़के रहोगा ओके अब बात तो अभी हो पर आगी मैं केस लड़के रहोगा या ओफिसर को तुम्हें दिख की फीज देगा अब कितना पैसा निकलेगा यह वड़ा पावाले के पास से छोटा बिजनेसमैन है छोटा बिजनेसमैन है कितना पैसा निकलेगा पन ऑके 10,000 रुपे टैक्स कुछ पेनॉल्टी कुछ इंट्रेस 15,000 रुपे पकड़ लो पर नहीं अब केस लड़ी जार यह पता चला कि सुप्रीम कोट तक लड़ते लड़ते गौवर्मेंट ने इस वड़ा पावाले से 15,000 रुपे करने के लिए 10,000,000 रुपे खर्चा कर दिये कैसे 10,000,000 रुपे खर्चा कर दिये ओफिसर का टाइम उसमें एंगेज हुआ लोयर लगाया गया सुप्रीम कोट का लगाया गया हाई कोट का लए लगाया गया धिरीनल का लगाया गया और आपावाले ने भी खर्चा कर दिया पर बात इगो पर आगी पर बिटा थोड़ा यह समय लोग की वो पंद्रा आजार कलेक करने के लिए गौर्मेंट ने अपने जेप से बहुत सा पैसा कर्च कर दिया और किसके बिछे लगी गौर्मेंट वड़ापावाले की बिछे अरे लगो वीजय मालना के बिछे लगो निरामोदी के बिछे वो छ तो अब विए भी उपने बिचार अब अब तरेन कि लिए पड़ाब आए बादल आए बाकियो लोग जोग भी दोगाए लोग दोग्दाव करेंगे क्या तो अब यहां पर दूसरा अपनी दारू की दुकान ओपन होगी है वाइन शॉब ओपन होगी है तो अब देख दू और गौर्मेंट भी अपना बी पी निकालते है और गौर्मेंट भी देखती है कि इन लोगों के बिचे अपना ताइम बेस करना चाहिए किसके पास से टैक्स आ सकता है ने तो इतने एफ़र्ट और अम लगा देंगे और यह बंदे के पास से गलागे रह कोई ग्तैक्स नह तोड़ दो यार, इनकी पीछे लगोई मत, क्योंकि इनसे कुछ मिलने वाला नहीं है, efforts लग जाएंगे, energy चले जाएगी और पैसा भी कुछ आत में नहीं आएगा, पैसा भी कुछ आत में नहीं आएगा, तो threshold दिया जाता है, थ्रेशोल्ड डिसाइड वा बीस लाग तक और उसके बाद में के कमपोजिशन लेवी लाया गया मतलब ठीक है कमपोजिशन लेवी स्टार्ट भी पचास लाग से अभी देड़ करोड चालो है तो इतने टार्ट तक अजिम करते हैं 1.5 करोड तक कुछ लोग जो है ठीक है रेकॉर्ड नहीं मेंटेन करेंगे कमपोजिशन लेवी का फायदा यह है कि कुछ लोग रेकॉर्ड मेंटेन नहीं करेंगे 1.5 करोड तक क्योंकि उनको प्रैक्टिकली पॉसिबल भी नहीं है रेकॉर्ड मेंटेन करना वाउचर मेंटेन करना ओडिट करवाना रीटन मंतली बेसिस फे फायल करना ठीक है पर अब उनको एक्जम्शन देना तो गवर्मेंट के लिए प्रॉटिबल नहीं है बीस लाग तक तो हमने दे दिया कि बिना रजिस्ट्रेशन का तु चल सकता है टैक्स मत दे पर बीस लाग के बाद उन लोगों को एक्जम्शन देना पॉसिबल नहीं है उनसे टैक्स तो पर वो लोग रेकॉर्ड भी मेंटेन नहीं कर सकते चल एक स्टेशनली शॉप का एक्जम्पल लेता हो निचे एक स्टेशनली शॉप है जिसका तर्न ओर बेटा पूरे एर का 40-50 लाग होगा 10% का मार्जिन उसका तो 40 लाग का तो 10 लाग का तो 40 लाग रुपे उसको प्रॉ प्रिंटिंग का खर्चा उसके बाद में पर्चेस इन्वाइस समाल के रखना उसके बाद में मंतली वेसिस पे जीस्टी रवन या 3-b फाइल करना उसके लिए एक अकाउंटन लगा अकाउंटन तो 10 लाग मेना कंसल्टन लगा उसको मेना इसमें उसका प्रॉफिट सले जा बिजनिसमेंट रेडी नहीं होते हैं यह रिटेल रिटेलर से रडी नहीं होते हैं अब बहुत मैं 50 अटम बेच रहो 50 अटम के टैयरीव कोड निकालो हां एच एच embroidery रहा कोड़ो हो इनके टैक्स इन्वाइसे इनके इनके रिकोर्ड मेंटन करो पर्चेस मेंटन गरो करना है और तो एक्षम्शन भी नहीं देना है इसके लिए कर रहे हैं और भुर्स कुल भी तो नहीं जा सकते हैं नहीं मैं टो है तो जेल में डाल देंगे पॉसिबल नहीं है बिटा यह टाक्स रिलेटल एक्षिए लॉस नहीं बंदे ने कोई कुई क्राइम थोड़ी किया कि कि उसको लेके आप जेल में डाल दोगे, यह प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है उसके लिए और गॉवर्मेंट के लिए भी, तो अब ऐसे सिचुईशन में यहां पर फिर गॉवर्मेंट ऐसी कुछ लिनियन स्किम्स लाती है, कंपोजिशन लेए, कि गॉवर्मेंट के लिए हमारा ओफिसर तेरे रेकॉर्ड वगरे देखने नहीं आएगा, तुझे परिशानी नहीं होगी, मंतली रीटर्न वगरे ऐसी परिशानी नहीं होगी, एक हमें कम्पोजिट केटे, सब मिल जुला के, हाँ, मिला जुला के एक टैक्स इतना हमें देदे, ना तुझे आईटी करना है, जो भी तेरा स्टेट्मेंट के साफ से टर्न और, उसके साफ से टर्न और का जी एस्टी पे करना है, ऐसी स्कीम होती है, आपने इंकम टैक्स में देखा होगा, तो प्रिशम्टिव स्कीम, कि चल भाई, तुझ नहीं करवा रहा है, तो 8% इंकम प्रिजुम कर तेरे इंकम टैक्स जैसे प्रिशम्टिव स्कीम जैसा कंपोजिशन लिवी लाया गया, कि इतने देख करोड के टर्न और तक तुझ एक कंपोजिट रेट से टैक्स देना है, अजूम करते है, तो चलो तेरे टर्न और का एक टका हमें टैक्स देते, बात को कतम का, अब आपका एक इस बात का, हाँ, हम तेरे से कोई 12 परसें, 18 परसें या पांच परसें नहीं ले रहे है, एक परसें का टैक्स देरे से ले रहे है, इस बात पर एक परसें का टैक्स ले रहे हैं, तो आई टीसी नहीं लेगा, नेट एवन परसें हमें देगा, तो ये स्किम का सबसे बड़ा drawback जो है मैं आगे पढ़ाओगा आपको ITC नहीं मिलता है you cannot take the ITC you cannot pass the tax tax भी pass on नहीं कर सकते हैं क्योंकि tax pass on करने के लिए invoice maintain करना पड़ेगा अरे तु ही तो बोला ना भाई कि तु invoice maintain नहीं कर सकता तु ही तो बोला कि ITC के तु records maintain नहीं कर सकता तु ही तो बोला कि तु बाकी स तो तु यह सब कुछ नहीं कर सकते इसलए government 1% लेती है फाइदे मंद है imagine करो 40 करोड का 40 करोड का 1% यहने 40,000 दो बात को खतम करो ना government record check करने आएगी ना government आपको कोई बात की तकलिप देगी और ना आपको monthly return देना है आपको return yearly देना है quarterly statement देना है payment भी आपको quarterly करना है composition scheme मे करें देखेंगे आपको अई आपको आई बात समझ में तो यह सब कॉम्पोजिशन स्कीम में हम यह पर इसके स्टाश्य करेंगे तो ऐसे situation में बटा यहाँ था हा इसे सिचूएशन लेवी में ए में हम ए पर स्माल परसंटेंज से आप से था अपक्स लीए आपको यहाँ ब फाइदा यह है कि रिकॉर्ड मेंटेन करने की जरुबत नहीं, फाइदा यह है कि कम्प्लाइंसेस करने की जरुबत नहीं, फाइदा यह है कि पेमेंट करने की लॉंगर पिरेड मिल जाता है, हाँ, कमपोजिशन लेवी में रजिस्ट्रेशन लेना पड़ता है, नहीं तो टै पर आटलिस्स गॉवर्मेंट कभी एफट बच जाते हैं लोगों के पीछ जाना क्योंकि इन लोगों के पीछ एफट लगा देंगे वही वड़ा पवाले का एक्जाम्पल इन लोगों के पीछ एफट लगातेंगे तो भी प्रोब्लम जाएगा फिर ओके हमने पकड़ना चेय वीजय माल्या को अपकड़ना चाहिए निरोमोदी को अपकड़ना चाहिए बड़े प्लेयर्स को जो टैक्स आवाड करते हैं हम इनको क्या पकड़ रहे हैं यहां पर आपको समझ में लेक इसमें बहुत सारी रिस्टिक्शन है अगर मैं आगे यह पुड़े पड़ा हो इतनी कंडिशन और रिस्टिक्शन है तो एक आदमी फिर्स्टेट रोगे यह भी बोल देता है चोड़ भाई नहीं चीजिए इसलेगे फिर्स्टेट हो के मैं रेकॉर्ड मेंटें करने को तो आगे देखेंगे इसको बेनिफीशल है किसको नहीं है इसमें एक डिफरेंस बता देता हूँ नॉर्मल स्कीम है अगर आप नॉर्मल रेट से टैक्स देरे हो 12 परसंट, 18 परसंट, 20 तो आप क्रडिट ले सकते हो और आप बर्डन पास ओन कर सकते हो अगर आप क्रडिट आप क्रडिट ले रहे हो बर्डन पास ओन कर तो तो तैक्स का बर्डन आपके उपर नहीं आप पर नहीं आप बिकोज बर्डन इस पास ओन आपने बर्डन पास ओन कर दिया है तैक्स का बर्डन नहीं आता है नॉर्मल स्कीम में टैक्स का बर्डन नहीं आता है लेकिन क्यों है ? क्यों हो झांद से लिए शुकी में क्यों से ठाइट आप मुना। जोबी टैक्से जोबी टैक्सा कोंपोजिश रे ऑश डेटhair गा तो आपका खर्चा माना जाता है, expenses माना जाता है, is it clear, तो यह था, regarding to composition living, इसमें हम जो है, section 10, हाँ, section 10 हम पड़े है, अगर आपको याद होगा, तो, yes, come on, मुझे बतो, section 7 क्या है, supply, correct, section 7 क्या है, supply, 8, composite and mixed supply, come on, come on, come on, section 9, charging section, and section 10, composition scheme, हाँ, यह एक एक सेक्शन, सेक्शने से आगे नहीं बढ़ेंगे, यह कोई, सीलो जेसे सब्जेक नहीं के पड़ा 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 पड़ा, section बहुत लो जलते हैं, उसमें नोटिफिकेशन, circular, conditions, दुनिया वर की चीज़ आती हैं, और बताओ किया, main discussion section पहले 30-40 section है, बाकि तो बाद में fast हो जाता है, फिर बाद में दिक्कत नहीं जाती है, is it clear, तो चलिए, यहाँ पर हमने यह बात किया, regarding to section की, section 10-1 पूरा हम देखेंगे, related rules, CGST rules भी है, related CGST rules भी है, पर आपको rules याद रखने की जरुवत नहीं है, एक बार मैं कह देता हू rules याद रखने की जरुवत नहीं है, okay, बस section याद रखने की जरुवत नहीं है, okay, बस section याद रखने की जरुवत नहीं है, ठीक है, तो चलिए, section 10 हम अभी हाँ detail में देखेंगे, आगे बढ़ने के पहले, मैं थोड़ा एक comparison ले ले लेता हूँ, तो आपको यह scheme समझने में और आसानी होगी, comparison क्या, देखो यहाँ पर very small dealer, small dealer और big dealer, okay, बंदा, अगर बहुत ही कम टनोर का होगा, तो उसका aggregate टनोर 10 लाग, 20 लाग है, 40 लाग, तो उसको थ्रेशोल मिल जाएगा, गौर्मेंट उसको बचा लेगी tax देने से, थ्रेशोल मिल जाएगा, हाँ, थ्रेशो registration में करेंगे, okay, don't worry about that, हाँ, थ्रेशोल, manufacturer भी claim कर सकता है, trader भी claim कर सकता है, और service provider भी claim कर सकता है, यह थ्रेशोल restricted नहीं कि only for manufacturer, only for trader, और only for service provider, थ्रेशोल यहाँ पर कोई भी claim कर सकता है, ठीक है, अगर वो सभी condition फुल्फिल करता है, उसका turnover within this limit है, लेकिन यह turnover cross होने के बा तो आप registered होगे, आपको registration लेना पड़ेगा, be careful, आपको registration लेना पड़ेगा, और उसके बाद भी government कहते हैं कि ठीक है, आपको अभी भी compliance नहीं करना है क्या, टैक्स तो देना पड़ेगा, compliance नहीं करना है क्या, तो हम आपको composition levy का option देते हैं, okay, तो composition levy तीन टेन गर में मिलत हैं, पर तीन लिमिट में ये composition levy मिलती है, और ये तीनों भी क्लेम कर सकते हैं, manufacturer, trader और service provider, लेकिन manufacturer और trader अलग section में क्लेम करेगा, और service provider अलग section में क्लेम करेगा, यहाँ पे section 10-1 में क्लेम करेगा, और service provider, जो है, okay, यहाँ पे restaurant और catering होगा, restaurant, etc. होगा, तो वो section 10-1 में क्लेम करेगा, और other service provider होगे, तो section 10-2-A में क्लेम करेगा, 10-2-A, यह section पहली बार नया introduce किया है, यहाँ पे, actually नया नहीं है, पहले यह notification के through handle होता था, लेकिन अब इसको act का ही part बना दिया है, okay, इसको act का ही part बना दिया है, तो यह 10-2-A से यहाँ पे, okay, उन्होंने cover कर लिया है, और normal scheme, normal scheme जो है, no doubt applicable to all, अगर आपको composition नहीं लेना है, यह आपका composition scheme का turn or खता हो गया, तो यहाँ पे normal scheme में आप आ सकते हैं, यह बात ही normal scheme के, चलिए, आगे बढ़ते हैं, बेनिफिट क्या है, अगर मैं threshold में हूँ, अगर मैं composition में हूँ और अगर मैं normal में हूँ, okay, तो benefit क्या है, normal scheme के, composition scheme के, तो अब benefit बता देता हूँ, tax benefit, no tax is payable, अगर आप threshold में हो, तो no tax is payable, आपको कोई भी tax देने की जरुवत नहीं है, अगर आप composition में scheme में हो, तो tax is payable at composite rate, tax is payable at composite rate, बहुत कम rate से tax देना है आपको composite rate, और अगर आप normal scheme में हो, तो tax is payable, payable at normal rate, आपको जो tax देना है, वो आपको normal rate से देना है, tax is payable at normal rate, ठेक है, तो यह था regarding to tax benefit, उसके बाद में, procedure benefit क्या है, तीनो scheme में, I repeat, तीनो scheme में procedure benefit क्या है, तो देखिए गाँ, procedure benefit है कि अगर आप threshold में हो, तो registration की कोई जरुवत नहीं है, no need to take registration, अगर threshold में हो, तो registration लेने की जरुवत नहीं है, composition scheme में हो, इवन दो आप composite rate से दे रहे हो, पर registration आपको लेना पड़ेगा, is required, registration is required, और normal scheme में तो, obviously, registration is required, is required, okay, उसके बाद में GST invoice, okay, यहां GST invoice, not required, आप अगर threshold 20 लाग तक का turn और 10 लाग तक का और कुछ केसिस में 40 लाग तक का turn और कर रहे हो, तो not required, हाँ, अगर आप यहां पर, GST invoice, not required, next बेटा, अगर आप यहां इसमें compositions के में आपको bill of supply देना जरूरी है, bill of supply, यह bill of supply concept बड़ा important है, यह मैं वैसे आगे समझाओगा, यहां tax invoice नहीं होता है, यह bill of supply होता है, और यह bill of supply आपको देना पड़ेगा, और normal scheme में tax invoice आपको देना पड़ेगा, कुछ नहीं, simple concept है, देखो, इनिया में हम invoice को bill भी कहते हैं, और invoice भी कहते हैं, नॉर्मली बील ही कहते हैं, भाया जी, बील दे दो, और की, बील ही कहते हैं, तो government क्या कह रही है, कि अगर आप composition scheme में हो, composition scheme में, वो document में tax नहीं लगाए जाता है, क्योंकि जो भी composite dealer है, अगर वो आपको tax pass on नहीं करता है, अगर वो आपको tax pass on नहीं करता है, तो उसको फिर tax invoice मत बोलना, उसको कहना bill of supply, और bill दिया जा रहा है, supply का just, उसमें tax नहीं लगाया जा रहा है, तो इसलिए उसको, यहाँ पे bill of supply कहा जा रहा है, नॉर्मल स्किम में होगा तो tax invoice, GST record not required, यहाँ पे limited records is required, limited मतलब आपको श्रीफ limited records, और अगर आप धहान से सुनियेगा, limited records आपको चाहिए, और अगर आप यहाँ नॉर्मल स्किम में हो, तो all GST records, all GST records, to be maintained, to be maintained, आपको पूरा GST records, maintain करना ज़रूरी है, उसके बाद में ITC, ITC में जहां तक देखा जाए बेटा, तो not eligible, ITC threshold में हो तो आपको ITC नहीं मिलता है, not eligible, composition में हो तो not eligible, आपको ITC नहीं मिलता है, composition में भी, लेकिन आप normal स्किम में हो, तो आप ITC ले सकते हो, eligible for ITC, आप ITC ले सकते हो, GST return, not required, अगर आप threshold में हो तो, कोई GST return देने की जरूरूरत नहीं है, okay, required, required, इसमें ऐसा है बेटा, return जो है, तो return, आपको yearly basis पे देना पड़ता है, statement, statement, quarterly basis पे देना पड़ता है, हम यह return और statement क्या होता है, आगे पड़ेंगे, बस इतना है लिखो कि return, जो है yearly basis पे और statement quarterly basis पे, और यहां, normal scheme में, okay, return, monthly और quarterly basis पे, monthly और quarterly basis पे, quarterly basis पे, कुछ cases में monthly है, तो कुछ cases में quarterly basis पे, तो यह जो है बेटा, यहां पे, जिस आइम टॉकिंग अबाउट, यहां की, procedural benefit क्या है, एक बार मैं procedural benefit आपको पते देता हूँ, अगर आप composition scheme लेते हो, तो आपको registration तो लेना पड़ेगा, पर tax invoice देने की कोई जरुवत नहीं है, वहां पे bill of supply, यह document होता है, records maintain, आपको सिप turnors related records, maintain करना पड़ता है, limited extent तक record maintain करना पड़ता है, GST के सभी records आपको maintain करने की कोई जरुवत नहीं है, और उसके बाद में next, IITC आपको नहीं मिलेगा, GST return भी आपको longer period मिलेगा, yearly basis पे, okay, statement आपको quarterly basis पे, और payment भी आपको quarterly basis पे होगा, I repeat, payment भी आपको quarterly basis पे होगा, I hope you understood, ठीक है, तो यह था about यहाँ पे, procedural benefits, हमने देखा, कि तीनों scheme में, threshold, composition scheme, as well as normal scheme, ठीक है, चलो, आगे का discussion देखते हम, next बेटा हम यह देखेंगे कि, section 10 में, composition levy, जो है, एक, जो supplier of goods को दिया गया, manufacturer और trader को, उसकी limit, और उसका conditions, उसकी provisions अलग है, और service provider को, जो पहले notification के थूँ दिया गया था, अब वो section में ही add कर दिया है, 10-2 है, तो service provider को भी जो composition levy दी है, okay, पर उसकी limit, उसकी rate, और उसकी restrictions और conditions अलग-अलग है, तो सब start करने के पहले, मैं एक table द्रॉआ करोगा, ये table में आपको जस एक overall idea दोगा, कि, एक manufacturer, ट्रेडर को composition ले भी कैसे मिलती है, और एक service provider को कैसे मिलती है, दोनों में क्या difference है, एक broad sense में समझ लो, फिर हम बहुत deep में जाएगे, हर provision के, section 10, 1 की, 2 की, section 2A की, इसके, okay, सभी provisions के हम deep में जाएगे, clear? तो next page पे, okay, next page blank page दिया है, अगर आपके पास digital notes हो, तो आप notebook में लिख ले ना, यहाँ पे, difference में लिखोगा, difference, difference between, composition levy, आप मेरे साथ लिखते जाएगा, composition levy, under section 10, 1, and under section 10, 2A, 10, 2A, ठीक है, ऐसा table बनेगा आपका, पेलेस्माएगा पर्टिकूलर्स, composition levy, under section 10, 1, and composition levy, under section 10, 2A, under section 10, 2A, पेला, eligible person, broad sense में समझ लो, हो सकता है जर्लाबद आपको समझ में ना है, don't worry, हम इसको बहुत डिटेल में देखने वाले हैं, पर broad sense में समझ लो, eligible person, कौन eligible person है, तो यहाँ पे, composition levy में में आपको बता दू, eligible person कौन होगे, तो यहाँ लिख लो, manufacturer, manufacturer, sorry, manufacturer, supplier of goods, supplier of goods, second trader, again supplier of goods, and supplier of goods, and third, restaurant, catering, etc. तो अगर आपको schedule to para 6 clause B, कुछ यादार है, schedule to para 6 works contract, second is, restaurant, catering, mace, eating joints, and कोई भी ऐसी service, जिसमे food supply किया जा रहा है, वो इसमें कवर होता है, तो तीन category of लोग इसमें कवर होता है, लेकिन, यह supply of service है, यह supply of service है, अब दिहान से सुनूँगा, 10-1 की जो composition levy है, I repeat, 10-1 की जो composition levy है, यह predominantly for supply of goods है, I repeat, predominantly for supply of goods है, और एक ही ऐसी service है, जिसको 10-1 की composition levy मिलती है, और वो service कौन सी है बटा, वो service है, restaurant and catering, यह mace, eating, join, etc., जो clause B, para 6 of schedule 2 में आते हैं, clause B, para 6 of schedule 2 में आते हैं, वो इसमें eligible है, तो predominantly, it is for supplier of goods, note, predominantly, it is for supplier of goods, जो goods में deal करते हैं, and restaurant or catering, restaurant or catering, ठीक है, तो यह जो है, यह बड़ा important है, कि 10-1 की scheme, यह supplier of goods के लिए है, predominantly, यहाँ पे हैं, और restaurant or catering के लिए है, I hope आप यह बात समझ गया होगे, ठीक है, now, next, 10-2-A की scheme, जो पहले notification के थू थी, अब वो section में incorporate कर दीगी, by Finance Act 2019, तो अब यहाँ पे देखियेगा, 10-2 की scheme, every person, यह 10-2 की scheme देखो, every person, who is not eligible, who is not eligible, eligible, for composition levy, composition levy, under section 10-1, that is, हाँ, हर वो person, जो 10-1 में eligible नहीं होगा, वो 10-2 में ट्राइ कर सकता है, हाँ, सर कैसे, रूख जाना, detail discussion बाद में करेंगे, हर वो person, जो 10-1 में eligible नहीं होगा, वो 10-2 में ट्राइ कर सकता है, composition levy में, यहाँ पे, supplier of service, हाँ, supplier of service, ओके, तो every supplier of service, क्यों, क्योंकि 10-1 की जो composition levy है, वो manufacturer, trader और service sector में, सिर्फ एक ही sector को है, और वो service sector में, एक sector ही, restaurant और catering, और eating joint में इस वगएर है, इनको ही 10-1 की scheme है, अगर आप purely supplier of service हो, आप chartered accountant हो, lawyer हो, architect हो, supplier of service हो, में आप को 10-2-1 की scheme मिलेगी, क्यों, क्योंकि आप 10-1 में eligible नहीं होगे, क्यों नहीं eligible होगे, कैसे नहीं होगे, हम बात में देखेंगे, अभी हम broad sense में difference देख रहे हैं, आई बात समझ में, तो अब ऐसे case में supplier of service, और, और अब में जो दूसरा point लिखने जा रहा हो, बड़ा important है, और दूसरा point है, manufacturer या trader, सुनो, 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 manufacturer और trader, और restaurant and catering, कुछ ऐसा हो सकता है, कि यहाँ पे manufacturer, trader और restaurant catering, 10-1 की कोई condition वो फुल्फिल नहीं कर रहे है, अगर 10-1 की कोई condition वो फुल्फिल नहीं कर रहे है, तो ऐसे situation में, वो यहाँ पे 10-2-A में अपलाय कर सकते है, अगर वो 10-2-A की condition वो फुल्फिल कर रहा है, अब बहुत ही बाए, आपको मेरी बड़़़़़़भ़़़़़़़़़़़़़ जतनी भी समझ में आती ही इनव, क्योंकि मैंने अभी तक पुरा discussion स्टार्ट नहीं किया है broad sense में आपको यह बता रहा हूँ तो जस लिख लो नहीं समझ में आओगा आगे एक एक बात एक एक बात आपको बहुत अच्छे से समझाओगा और एक एक provision को चून चून के चून चून के यहाँ पे detail में explain करूगा ठीक है तो यहाँ पे manufacturer और trader और restaurant और catering 10.1 चून चून ओम था कैंप़िब्यी कैंप़िब्य दून चून चून प्रेंफ़िद्द 1 जो 10-1 में इनिलिजिबल थे composite levy के लिए वो यहां try कर सकते है subject to एक बड़ डाल देता हो subject to fulfillment of fulfillment of conditions of section 10-2-A ठीक है आप अधर इनिलिजिबल हुए है लेकिन आपको इदर मिल सकती है composition levy पर 10-2-A की जो condition से वो भी fulfill करना पड़ेगा अगर आप उसमें fit होते हो वो condition fulfill करते हो तो आपको composition levy मिल जाएगी 10-2-A की चलो यह पहला difference हुआ यह पहले difference को end करते हैं उसके बाद में दूसरा difference okay turnover for composite levy composite levy तो यह जो composite levy मिलती है यह तेड़ करोड तक मिलती है I repeat 10-1 की composite levy तेड़ करोड तक आप composite tax पे कर सकते हो तो यह aggregate turnover aggregate turnover up to 1.5 CR 1.5 CR तो यहाँ पर यहाँ अगर 10-2 एके skim के लिए आप try कर रहे हो तो turnover की limit जो होगा वहाँ aggregate turnover aggregate turnover up to 50 lakhs यह 50 lakhs तक की skim है इसलिए okay manufacturer और trader पहले इसमें try करेंगे क्योंकि इसमें देड़ करोड तक का limit है restaurant और catering पहले इसमें try करेंगे देड़ करोड तक का limit है यह skim service provider को नहीं मिलती है except restaurant or catering next यहाँ यह skim specially predominantly service provider के लिए supplier of service के लिए है और ऐसे manufacturer trader and restaurant catering जो नहीं उदर ले पाए तो यहाँ पे 50 lakhs के लिए तो try करते है अगर इसके condition fulfill होती है तो broad sense में गो क्या तो supplier of services को supplier of services को 50 lakhs तक का skim दिया है predominantly यह actually skim predominantly supplier of service के लिए predominantly supplier of service के लिए है ठीक है aggregate turn और यहाँ पे 1.5 CR का लिमिट है तो यहाँ पे 50 lakh का लिमिट है चलो यह दूसरा difference हमारा हो गया उसके बाद में next next यहाँ पे composite rate आपके composite rate क्या रहे गए composite rate यहाँ composite rate बिटा for manufacturer manufacturer और trader यह composite rate है 1% और for restaurant और catering यहाँ पे composite rate है 5% ठीक है यहाँ composite rate है 5% और यहाँ पे for eligible person जो भी eligible होगा यहाँ एक ही rate है eligible person यहाँ composite rate है 6% यहाँ composite rate कितना है बिटा 6% यहाँ दो composite rate है manufacturer trader के लिए 1% है restaurant catering के लिए 5% है तो यहाँ पे जो है eligible person होगा तो 6% का composite rate है यहाँ पे दिया गया है यह scheme के तदद ठीक है उसके बाद में बागी तो mostly condition same है special category of state के लिए special category of state special category of state के लिए turn और limit कितनी होगी turn और limit तो normally turn और limit है 1.5 CR लेकिन अगर आप special category of state में आते हो तो turn और limit है तो aggregate turn और aggregate turn और up to 75 lakhs 75 lakhs मतलब क्या अगर आप special category of state में आते हो याद है ने आपको तो आपको यह limit जो मिलेगी यह देड़ करोर की नहीं मिलेगी special category of state में 75 lakh की limit दी है reason अब बाद में देखेंगे और आपको composite rate 75 lakh तक ही मिल सकता है उसके बाद में नहीं मिल सकता है वो था special category of state की लिए तो यहाँ पर अगर 10 to A में हो और आप special category of state में हो तो यहाँ पचास लाग ही मिलेगा यहाँ ऐसा कोई बाद फेरगेशन नहीं है aggregate turnover up to 50 lakhs up to better 50 lakhs तो यहाँ आपको पूरा 50 lakhs का मिलेगा तो एक और difference किया normal यहाँ पर 1.5 CR है यहाँ पर 50 lakh है यहाँ special category of state होगा तो भी 1.5 CR नहीं यहाँ पर 75 lakhs है तो यहाँ पर special category of state होगा तो भी 50 lakh है मतलब normal भी 50 lakh है और special category of state भी 50 lakh है ठीक है तो यह हुआ तो यह कुछ major differences हमने देखें बाकी बेटा और कुछ differences होगे तो खाली नीचे blank space रहने दो और की discussion करते करते हैं अगर हमें और कुछ मिले तो हम लेक लेगे नहीं मिले तो इने इतना इनफ है यह differences हमने यहाँ पर देखें रिगार्डिंग तो composition लेवी अंडर section 10-1 and composition लेवी अंडर section 10-2-A और हमें broad sense में अब दो composition लेवी देखना है 10-1 की और 10-2-A की ठीक है तो चलो start करें हम अगर की composition लेवी अंडर 10-1 पहले पुरा complete करते है फिर जाते है 10-2-A ठीक है चली तो next हम discussion चालो करेंगे section 10 subsection 1 तो 10-1 की composition scheme जैसे last video में हमने देखा की 10-1 की composition scheme predominantly supplier of goods के लिए जैसे manufacturer engage in supplier of goods, trader engage in supplier of goods तो predominantly supplier of goods के लिए है और 10-2-A scheme जो है वो supplier of services के लिए दी गई दोनों की turn or limit जो है बेटा अलग अलग दिया गया है तो चलीए यहाँ पे देखिएगा अब इसके एक एक लाइन बहुत अच्छे से ध्यान से समझ कर यहाँ पे आपको सुनना है और इसे रिलेटेड एक लाइन का इसके लिए आपको मेरे साथ यहाँ डिसक्स करना है मेरे साथ रंग जाना है ठीके? तो यहाँ चाप्टर मेरे साथ रंग जाओ बेटा, रंग दे मुझे गेरुआ ठीके? तो चलिए यहाँ पे स्टार्ट करें नौट इसक्षिन गजाना है यहाँ पे पैली लाइन पाश्या लाइन है दूसरी लाइन क्याती है, but subject to 9394, महां, river charge को द्हान में रखते हुए, तो बेटा, मुझे ये दो लाइन पड़के, मेरे घर का एक्जाम्पल यादा जाता है, बहार तो मैं यहां पर बाश्शा हूँ, किंग हो, लेकिन घर पर जाओ तो वाइप के सामने 9394 लग जाता है, बाकी सबी प्रोविजन पर वो और रूल करेगा, लेकिन रिवर चार्ज के केस में यह और रूल नहीं करेगा, अभी मैं जस समझाने की कोशिश करता हूँ, नहीं समझा तो बहुत अच्छी बात, कन्फ्यूज हुए तो बहुत अच्छी बात, और समझ गया, तो मुझे ड पर रसन किया कि नहीं, मैं नॉर्मल रेट से नहीं जाओगा, मैं टरनोर बेस कंपोजिट रेट से दूगा, देड करोड तक, हां, मैं उसका खामियाजा भुगतने के लिए तयार हूँ, और वो यह कि उसके जो नुकसान है, कि आप ITC नहीं ले सकते हैं, आप ITC पास ओन न लेना चाहते हो, तो नो डाउट, आपको कोई नहीं रोकेगा, यह प्रोविजन प्रिवेल होगी, अगर आप एक बार डिसाइड कर लो, कि हां, आप अपने आउटवर्ट सप्लाय पे कंपोजिशन स्कीम लेना चाहते हो, तो इंडिया का कोई भी बंदा आपको नहीं रोक आपने किसी ऐसे ऐसे बंदे से गूड्स और रिवर्जाज में है, तो वो सिच्वेशन में यहाँ पे, आपको पूरा टैक्स देना पड़ेगा, रिवर्जाज में लिया तो पूरा टैक्स देना पड़ेगा, मतलब क्या, उसके ओपर आपको अपलाई प्लाईन स्कीम अप लेना चाहता हूँ और अभी एक बात मुझे याद आई तो मैं आपको बता देता हूँ composition scheme beneficial उन लोगों के लिए बहुत जादा है जिनके customer ऐसे है जो tax invoice नहीं चाहते है और जो ITC नहीं लेना चाहते है मेरी बाद हैंस सुनना composition scheme उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जो retail sector में है ऐसे customer को बेचता है जिनको ITC से कोई लेना देना नहीं है हाँ पर उन लोगों के लिए composition scheme अच्छे नहीं है जिनके customer ऐसे जिनने tax invoice ची है और invoice में CGST और SGST लगा कर ची है क्योंकि वो credit लेना चाहते है तो फिर seller ने composition scheme नहीं लेनी चाहते है क्योंकि उनके buyer ITC चाहते है पर आप retailer हो, stationery shop हो आपकी books की shop है, grocery shop है, hardware shop है और आपके customer को ITC से कोई लेना देना नहीं है तो फिर आप composition scheme लोगो आपके लिए बहुत beneficial होगी composition scheme आगे हम इस बारे में भी बात करेंगे कि आप ऐसा नहीं कर सकते हैं कुछ turn-or पे composition scheme कुछ turn-or पे composition scheme नहीं ऐसा नहीं कर सकते हैं अगर आपने composition scheme ले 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 तो तो that's all आपका पूरा का पूरा turn-or composition scheme में आ जाएगा इसके बारे में भी हम आगे बात करेंगे, बोत इनिशियल स्टेच पर भी, तो मैं स्टेशनली शॉप वाला हूँ, और मैं यहाँ पे मेरा सप्लाय कंपोजिशन स्कीम में ले रहा हूँ, अब मैंने कोई लॉयर से सर्विस ले ली, अब लॉयर से सर्विस ले ली, और लेने बिलेने बॉयर से सर्विस ले, ठाहिवे रहा हूँ कर्के लोगे लेने बाला बिलेने बिलेन वाला बुजिशन एंटिटीटी मुझे tax देना पड़ेगा क्यों क्योंकि दूसरी लाइन ये कहती है subject to 9394 मतलब 9394 prevail करेगा अगर आपको river charge में liability आएगी तो 9394 के तद आपको पूरा tax देना पड़ेगा बस यहां तक इस से जादा और समझना है तो आगे मैंने example के साथ case study के साथ मैंने लिया है हम problem भी solve करेंगे और वहाँ detail में describe करोगा चलो थोड़ा आगे बढ़ते है तो आप देखो वह क्या कहते है register person हाँ ख्याल रहे ये composition scheme register person को ही मिलेगी मतलब कि अगर composition scheme लेना है तो आपको register होना पड़ेगा अब इसमें दो cases लेता हो register person की एक बेटा यहाँ पे कि आपका threshold cross हो गया 20,000,000 cross हो गया आप registered हो गया register बिस्टर क्योंकि होना ही पड़ेगा दूसरा option नहीं है अगर आपका threshold cross हो जाए तो आपको registration लेना ही पड़ता है आपने registration ले लिया हाँ अब आप decide कर सकते हो कि आपको composition scheme लेना है या नहीं लेना है तो आप register person होने चाहिए एक concept और आएगा registration में voluntary registration voluntary registration का मतलब यह बटा कि अगर आप threshold के नीचे हो 20,000,000 के नीचे हो तो ऐसे case में आपको registration तो भी भी लेना है तो ले सकते हो हाँ लेकिन अगर आपने registration ले लिया तो आपको tax लेना पड़ेगा तो अगर आपने voluntary registration ले लिया होगा come on, come on, come on, मेरी बात सुनना अगर आपने voluntary registration ले लिया होगा तो वो situation में भी आपको जो है आप register person माने जाओगे और आप composition scheme ले सकते हो तो दोनों case में voluntary ले लिया होगा या threshold cross होने के बाद ले लिया होगा आप registered person होना जरूरी है और ये composition scheme only registered person को ही मिलेगी चलो, आगे बढ़ते हैं और register person whose aggregate tenor आपके जो भी doubts और questions से लिखके रखो मेरे explanation में सभी doubts solve हो जाएगे don't worry for that और ये तो वाटसब पर करी सकते हो मेरी research team आपको जबाब देरी है और मैं भी आपको कभी कुछ वाटसब में भी स्वाटसब में भी स्वाटसब करने लेता हो रोज का एगे लेता हो तो उसमें भी आपको एंसर मिल जाएगे don't worry for that लेकिन आप लिखे रखो आपके questions don't stuck to any questions मेरे पूरे explanation में या next session के revision में आपके सबी doubts clear हो जाएगे चली और रजिस्टर परसून होज एग्रिगेट तरन ओर अग्रिगेट तरन ओर अग्रिगेट तरन ओर अग्रिगेट तरन मतलब all taxable supply all taxable supply अग्रिगेट तरन ओर एक बार रिवाइस कर लेते हैं फिर हम समझने की कुशिश करेंगे तो अग्रिगेट तरन ओर अग्रिगेट तरन ओर में all taxable supply अग्रिगेट तरन ओर में तीनो supply export supply और इंटर स्टेट supply अंडर सेम पैन आपका stock transfer भी आपका अग्रिगेट तरन ओर माना जाएगा तो चलिए और रजिस्टर परसन whose aggregate turnor in preceding financial year did not exceeds 1.5 CR did not exceeds 1.5 CR or 75 lakhs in special category of state except the Assam, Himachal Pradesh and Jammu and Kashmir may opt to pay in lieu of tax payable under section 9-1 an amount calculated at such rate as prescribed but not exceeding okay so let's listen to this what do you want to say? this is what you want to say that if if someone has a composition scheme this year then we have to do this work meaning a client is sitting there and the client is saying sir I am a retailer and I said okay so sir I have to take composition scheme I said okay composition scheme means I don't want to record maintenance and I have to turn over 20 lakhs and I have to go to composition scheme I have to go to composition scheme I have no idea that you can go to composition scheme okay but I have to tell you I have to tell you what is your customer that you have given bill of supply so it will go to ITC no need to sir there are small retailers or our direct customers who don't need ITC I have to tell you I have to go to composition scheme and they will definitely you can give it to composition scheme and you will give it to composite rates so you have to pay what is your first mistake is your first mistake क्या रख रख रहा है गवर्मेन आपके सामने पहली शर्ट यह रख रहा है कि आप करेंट यह में इस नीचे दिये गए कंपोजी ट्रेट से टैक्स दे सकते हो लेकिन आपका एग्रिगेट टन और प्रसेडिंग फिनाइंशल यह में 1.5 यूची आर से जादा नहीं होना चीए मतलब यह कंपोजीशन स्किम सबको नहीं है जो यह पहली शर्ट पुरी करेंगा पहली शर्ट मतलब कि पिछले साल आपका एग्रिगेट टन और मतलब करेंट यह में कंपोजीट रेट से टैक्स दे सकते हो मतलब मतलब यह प्रसेडिंग फिनांशल यह जो देड़ करोड की लिमिट है हम टैक्स पे करने के लिए नहीं देख रहे है हम यह लिमिट जो देख रहे है बेटा हम करेंट यह में कंपोजीशन स्किम मिलेगी या नही मिलेगी, सुन ये, सुन ये, सुन ये ध्यान से, current year में composition scheme मिलेगी या नहीं मिलेगी, मैं eligible हुए नहीं हूँ, current year में, okay, ये low tax rate देने के लिए, composite rate से tax देने के लिए, क्या मैं ले सकता हूँ, मैं इतने 1% से tax दे सकता हूँ, आगे मैं percentage बताऊगा, तो उसके लिए पहली सुलियत देगी या नहीं देगी, तो मैं प्रिवेसिव का उसका aggregate turnover निकालोगा, stock transfer लेकी निकालोगा, as per definition, और अगर वो देर करोड के नीचे होगा, तो उसे composition scheme दोगा, दूसरी बात, okay, ये देर करोड की limit जो है, special category of state वालों ने accept नहीं किया, अगर आपको याद होगा special category of state, तो हमने एक list देखी थी, तो उन्होंने का नहीं नहीं, हम देर करोड तक नहीं दे सकते भाई, हमारे पहली बिजनेसे बहुत चोटे है, okay, अगर देर करोड तक हम 1% से tax ले, तो इसमें जो, okay, state का राजस्वा है, राजस्वा मतलब state का जो revenue है, वो बहुत काम हो जाएग हमारे लिए देर करोड तक हमारी इतनी हिम्मत नहीं बनती है, कि हम देर करोड तक एक परसेंट से ही tax ले, okay, हमारे हम 75 लाक्स रखेंगे, तो बेटा, special category of state की जो provision हमने पढ़ी थी, वो special category of state को कोई special revenue नहीं देना था, सुनिए द्यान से, special category of state को कोई special benefit नहीं देना था, okay, कि यहाँ special category of state की definition इसले कि कुछ provision जो है, specially कुछ states के लिए अलग चलेगी, क्योंकि GST law सभी state एक साथ एक जैसा चलाएगे, लेकिन कुछ state जो है, द्यान से सुनिए मेरा यह statement, कुछ state जो है, अपना यहाँ पे कुछ provisions अलग से रख सकते हैं, जिसमें यह एक provisions है, इसले के लिए स्टेग्री आप स्टेट, हमारे Constitution of India, हमारा जो introduction module था, उसमें जो defined है, वो स्टेट जो है 75 लैक्स रख सकते है, वो अपना यह provision अलग से चला सकते हैं, क्योंकि वो स्टेट रेडी नहीं थे, जिसमानीपूर, आसाम, सीधा मेरा बिजनेस ही नहीं है, सभी छो तीन ऐसे स्पेशल केटेग्री आप स्टेट जिन्होंने हिम्मत दिखाई, I repeat, MCQ question में आ सकता है, तीन ऐसे स्पेशल केटेग्री आप स्टेट जिन्होंने हिम्मत दिखाई, और उन्होंने अपने स्टेट में देड करोड तक, 1% टैक्स वाला स्कीम रखा, कंपोजिशन स् पहला था आसाम, आसाम ने कहा हम स्पेशल केटेग्री आप स्टेट क्यों नहों, लेकिन हम हमारे स्टेट में देड करोड रखेंगे, तो सभी स्टेट के रिटेलर वालों, जो कंपोजिशन स्कीम लेना चाहते हैं, आपको देड करोड तक, 1% का ही टैक्स लगाया जाएग अगर ये कंडिशन आप फुल्फिल करते हैं तो, ठीक है, दुसरा हिमाचल प्रदेश, उन्होंने भी देड करोड तक रखा, आपने सभी रिटेलर्स को खुश किया, जो कंपोजिशन स्कीम लेना चाहते है, जमु एन कश्मीर, अब जमु एन कश्मीर युनियन टेरिटरी होने के बाद भी, special category of state का status आज भी है, वो अभी तक अमेंड नहीं हुआ है, तो अभी section 10 के लिए आपको जमु एन कश्मीर भी consider करना है, तो तीन ऐसे state है, कौन से तीन, आसाम, हिमाचल प्रदेश और जमु एन कश्मीर, इन तीनों ने भी, के अपने area में, अपने states में, य अगर आप नीचे comment में देखोगे, तो मैंने list दी है, कि अरुनाचल प्रदेश, मनीपूर, मेगालिया, मिजुरम, नगलंड, सिक्किम, तरिपुरा, नुत्राकंड, इनोंने 75 लैक्स का ही अपने states में limit रखा हुआ है, तो पहली शर्थ, come on, come on, come on, मेरे साथ, पहली शर्थ कि आपको current year में 1% से अगर tax देना है, या composite rate से tax देना है, तो आपको एक हमारी शर्थ पूरी करनी पड़ेगी, कि आपका aggregate turn और, preceding financial year का, और कि देख करोड से जादा नहीं होना चाहिए, तो आप current year में composite rate से tax दे सकते हो, एक बार फिर से पढ़ता हो, आप भी मेरे साथ did not exceed 1.5 CR or 75 lakhs for special category of states, okay, except Asam Imachal Pradesh, Jammu and Kashmir, में up to pay, अब मैं आपका द्धान में up to pay पर लाना चाहोगा, में up to pay का मतलब यह है, कि हम आपको फोर्स नहीं कर रहे है, कि आप composition scheme ही लो, आप threshold cross होने के बाद, या voluntary registration लेने के बाद, आप normal scheme से भी आ सकते हो, normal scheme में आप 5%, 12%, 18% य इसमें भी आपका goods or services साथी है, आपका रहे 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 है, तो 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 आपका रहे है, त मतलब क्या हुआ? मतलब यह हुआ कि composition scheme यह जो है बटा यह optional scheme है यह अप्शनल scheme है यह compulsory नहीं है आपने registration लेने के बाद आप अपने अपने रिजिस्ट्रेशन लेने के बाद आप नॉर्मल स्कीम से भी चल सकते हो या फिर composition स्कीम से भी चल सकते हो में opt to pay में बाद वडे t'ेंदे और स्थ्रेशन लेह से धी किुष्ट के करें स्थ्रेशन लेकित। अपने ट्वे बाकि तो 3% स्थ्रेशन लेकित। मतलब मैं जब भी रेट को होँगा यह जो means labs है, वो consider करूगा, तो आप 5% से ना देते हुए, आप 18% से, 12% से, 28% से ना देते हुए, हम जो नीचे rate प्रिसक्राइब कर रहे है, उस प्रिसक्राइब रेट से आप current financial year में tax दे सकते हो, तो देखो वो क्या rate प्रिसक्राइब कर रहे है, an amount calculated at such rate as may be prescribed, but not exceeding, मैं आपका not exceeding, not exceeding का मतलब है, कि जो हम rate दे रहे है, इस से जादा नहीं होने चीए, तो government time to time prescribe करेगा, पर इस से जादा नहीं होगा, और मैं आपको बता दूगा, जो rate यहाँ पे दिये, उतनी rate prescribed किये है, रूल 7 में, मतलब जितने rates है, वो maximum rate prescribed हो गया है, तो अब देखो, क्या कहते ह होगा, सुनिये जाद से, तो rate होगा half percent, अब क्या देखो सुनियेगा, यह rate half percent, यह CGST तो CGST act में half percent, SGST act में half percent, ऐसा कितना होगा बटा, 1% इसले नीचे अगर आप टेबल देखोगे, तो उतना ही rate prescribed किया गया है, तो manufacturer होगा, तो manufacturer, यह आगे के लाइन पर देना, अब दे तो CGST का half percent, SGST का half percent, total 1% rate होगा, 1% of turn or in state, इसके बारे महां आगे बात करेंगे, तो उनों ने रेट दिया manufacturer के लिए, और के 1%, अब आपके दिमाग में सवाल आएगा, क्या, कि सर मैनीफेक्ट्ट्र मतलब को, हमने इसके पर जएक मैनीफेक्ट्ट्र की डेfinition देखी ती, म अबीजाँ बनाग जिसका इक अलग नाम है, अलग खुछर एक राक्टर है, वो मैनीफेक्ट्र इड़े टियागी और जो बंद इसफुर्णि पर जाएगा, और जो बंद ये प्रोसेस कर रहा है, वो बंद इसका जाएगा उन्देट्र का जाएगा, अट रएगा तो अग बी, बी यहाँ पे 2.5% of turnover in state, 2.5% of turnover in state, और union territory, in case of person, engage in making supplies, referred in clause B of para 6 of schedule 2, याद करने कोशिश करो, okay, यहाँ clause B, para 6 of schedule 2 में क्या आता है, schedule 2, para 6, para 6 में 2 services थी, works contract, और restaurant catering, हा, okay, इसमें आता है restaurant, restaurant, or catering, or mace, mace, etc., तो अब इसके आगे बटा, okay, हर वो service जिसमें food दिया जा रहा है, यहाँ पे drink दिया जा रहा है for human consumption, फिर वो restaurant हो, catering हो, mace हो, eating joints हो, भोजना ले हो, कुछ भी हो, okay, जो clause B में आने वाला, कोई भी ऐसी service जिसमें food for human consumption दिया जा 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 रहा है, वो चंसिडर किया जाएगा, ठीक है, वो चंसिडर किया जाएगा, तो अब में बार-बार mace, eating joints पकरे का नाम नहीं लूगा, मैं restaurant catering and etc. का होगा, मतलब समझ जाना यहाँ तो यहाँ पे, Okay, एक ही service को यहाँ तेड़ करोर तक का composition scheme दिया है, एक ही service को, बाकी तिब अच्वी सर्वीसे शेंट टू ए में आता है, मैं आगे आपको पड़ाओगा तो ऐसे केस में रिस्टोरेंट और कैटरिंग होगा तो 2.5% का I repeat 2.5% का benefit उसको composition scheme में दिया गया थोड़ा में टेबल में हैसे बताओ तो रिस्टोरेंट और कैटरिंग होगा तो वो situation में 2.5% CGST 2.5% SGST यहाँ रिट कितना दिया बिटा 5% I repeat rate कितना दिया 5% लास्ट कि टेबल में हमने लिखा था अगर आपको याद होगा तो और और यहाँ पे 0.5% of turnover of taxable supply again 0.5% of turnover of taxable supply of goods and services in a state or turnover in union territory in case of other supplier तो यह underline करना taxable supply of goods and services okay for other supplier other supplier तो यहाँ लिख देना trader trader engage in supply of goods engage in supply of goods supply of goods हाँ मैं जानबुच के लिख रहा हूँ sir other supplier में आपने कैसे प्रिजुम किया कि trader ही आएंगे जो supply of goods कर रहा है उसके लिए आगे एक provision आती है बेटा वो आपको समझना बह जरूरी है अभी मैं कह रहा हूँ ना तो ट्रस कर लो कि यह other supplier में जो है trader आते है manufacturer नहीं जो trader खरिटते है बेशते है माल ओके तो ऐसे केस में trader जो supply of goods में एंगेज है तो वो आते है तो उनको भी 1% का स्कीम दिया है तो ट्रेडर को 0.5% 0.5% टोटल कितना बिटा 1% यह पे 1% अप टैक्सेबल सप्लाइब गोड़स एंड सर्विसेज यह उनको यह बेनिफिट दिया गया है 1% का तो चलो एक बार मेरे साथ रिवाइस कर लेते है अगर आप प्रेसिडिंग फिनाइनशियल शेएर की यह कंडिशन मतलब आपका प्रेसिडिंग फिनाइनशियल शेयर का अगर से च hemजह percent एगर देड करोड की नीचे होगा तो गविन्मिन आप से बात करना चाहती है मेरे तुम यहां पे देड करोड के नीचे होगा तो current year में हम आप से tax 1% ही लेंगे आपको composition scheme लेंगे और current year में जो भी आप state का turnover होगा वो state के turnover का 1% ही tax लेंगे अगर आप manufacture होगे तो दूसरा restaurant catering होगा तो 5% लेंगे और अगर आप trader होगे तो 1% का tax का option आपको मिलेगा तो आप यह scheme enjoy कर सकते हो इस scheme के कुछ नुकसान है तो बहुत सारे फायदे भी है नुकसान यह है कि आप tax invoice नहीं दे सकते और नुकसान यह है कि आप credit नहीं ले सकते और कि अगर आप 1% से tax दे रहे हो इस साल लेकिन फायदा यह है कि record maintain करने की जरुवत नहीं return file करने की जरुवत नहीं compliance ज्यादा करने की जरुवत नहीं है तो बहुत सारे फायदे आपको मिल सकते है इस composition scheme में तो बेटा यह है अपने rates दिखा ता नीचे तो चलो एक important comments पे अजया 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 इसा अजया थादा हो गया इसमें बहुत सारे वर्ट्स में दिरे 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 ओकि उसके बाते उपन करोगा आपने पते ओपन करोगा और फिर देखो में कैसे जितता हो तो in simple word, okay, be careful, come on, be careful अभी तो मैंने सी broad sense में स्कीम बता ही है इसके एक एक वर्ट पे देखना कैसा detail manalysis होता है तो अभी तो स्कीम यह है कि आपको 1% और 5% और 1% का आपको बेनिफित में लेगा तो important comments, यह स्कीम आपके लिए उप्शनल है ठीक है, यह स्कीम अगर आप लेते हो तो आप नॉर्मल टैक्स लाइबिलिटी आपके उपर नहीं आएगी special category of state के लिए 75 लाक्स का है लेकिन तीन ऐसे state, okay, learn करना कौन-कौन से आसाम, हिमाचल प्रदेश और जम्मन कश्मिर, come on आसाम, हिमाचल प्रदेश और जम्मन कश्मिर, जहाँ 75 लाक्स की लिमिट अप्लिकेबल होगी और लदाक के लिए भी तक कोई क्लारीटी नहीं है लदाक के लिए भी तक कोई क्लारीटी नहीं है, इवन दो यह separate union territory बन चुकी है ठीक है, चलो, यहाँ तक समझ में आया, हम ठोड़ा आगे बढ़ते है, फिडिस्केशन को और में detail में लेके जाओगा प्रवाइद बॉवड क कि लिए दान प्रव प्रवाँ पर लोड़ा प्रवाँ दोड़ा है, तो यह थोड़ा समझ ना, अच्छूली जब ग्स्टी लॉपिचर में आया दो, 1.July 2017 को तो तो लिमिट सी 50 लाग दी गई थी, लिमिट सी 50 लाग दी गई थी, पर एक प्रोविजो अड़ की थी, यह प्रोविजो बेर टेक्स्ट है, इसलिए कन्फिज मत हो ना, और यह प्रोविजो क्या कहती है, कि 50 लाग की लिमिट अगर गौर्मेंट चाहे तो 1.5 करोड तक बढ़ कि लिमिट सी 50 लाग है, लेकिन बाइ नोटिफिकेशन उसको 1.5 करोड तक बढ़ा के रख दिया क्योंकि प्रोविजों यह पावर दी थी, और प्रोविजों यह पावर दी थी, गौर्मेंट, मतलब GST कॉंसिल चाहे तो यह 50 लाग से इसको 1.5 करोड कर सकती है, और GST कॉं अगर आप बेर टेक्स देखते हो, अग देखते हो तो 50 लाग है, पर वो बढ़ा के देड करोड कर दिया है, चलो, यह प्रोविजो वेसली थी इंपर्टन नहीं है, नहीं नाउ नेक्च, यहां पर provided further that a person who opt to second proviso which is very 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 important second proviso क्या केती द्हान से सुनियेगा okay provided further that a person who opt to pay tax under clause A or clause B or clause C clause A मतलब क्या बटा clause A मतलब manufacturer clause B मतलब restaurant catering clause C मतलब trader तो जो clause A, B or C में सप्लाइ सर्विशस other than those referred in clause B of para 6 of schedule 2 of value not exceeding 10% of turnover in state or union territory in preceding financial year or 5 lakhs rupees whichever is higher को समझा के आपको नहीं ना मुझे भी नहीं समझा बात का तब नहीं वेटा ऐसा नहीं है okay that's the scenario this discussion is very important लेकिन में नीचे लिखाए detailed discussion on explanation is done on subsequent pages explanation नहीं प्रोविज़ 2 अगर अपके नोट्स में करेक कर अजाएगा तो ठीक है otherwise correct कर ले ना detailed discussion on proviso 2 is done on subsequent pages इसके लिए थोड़ा आगे की provision पढ़ना बट जरूरुरिय है इसको अभी नहीं पढ़ा सकता ये प्रोविज़ पर प्रोविज़ बट इम्पॉर्टन अभी सप्लायप सर्विज प्रोविज़ पठाउटि कर लोगाओ जब प्रोविज़ 2 इसको टोब इसक्राइशन क्या पढ़ा होग浮 ओकि इत्वबवसाचेशनग प्रोविजर बढ़गी अगम्हे पीयार विस ज्रपीर बाद में मुझे प्रोविजर टौ अच्छ पहले बढ़ टाऊगा और को छो नियुच्छ फिर बाद में ंवना नाप बढ़गा अब प्रोविजरओेशन डियेख गानोंget on तो यहां section 10.1 with two proviso और explanation खतम होता है, ठीक है, दुसरी proviso और यह explanation में आपको आगे पड़ाओगा, ठीक है, now, next page पे अगर आप आओगे, तो next page पे लिखा है, section 10.3, eligibility criteria for composition scheme, अब 10.3 मैं जानबुच के पहले ले रहाओ, 10.2 नहीं लिया, 10.2 नहीं लिया, 10.3 मैं पहले ले रहाओ, क्योंकि 10.1, 10.3 के साथ पढ़ते हो, तो ही आपको यह skim समझ में आएगी, तो 10.3 क्या कहता है, the option available by register person under subsection 1, मेरे सामने client बेठाया, देख भई, पिछले साल का तेरा 10.5 क्रोर के नीचे है, तो तुझे यह option मिलेगा कि current year में तो tax 1% से पे कर सकता है, हाँ sir, मेरा turn of previous year का aggregate 10.5 क्रोर के नीचे है, मैं आपको सब records लाके देता हूँ, okay, देख लो sir, all taxable supply, exam के तीनो supply मिला कर, okay, next export supply मिला के stock transfer, और all over India basis का, सबी का turn or मिला कर 10.5 क्रोर के नीचे है और सबी का turn or मिला के 10.5 क्रोर के नीचे सर, तो देख लो मुझे कमपोजिशन स्की मिलेगी, सर्वा, मजा आगिया, okay, अब मैं कमपोजिशन स्की मिलूगा, हाँ, तुझ करेंट यह में कमपोजिशन स्की में ले सकता है, एक परसंट से tax दे सकता है, क्योंकि तुने previous year के ब तुने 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 तुन register person under subsection 1 and as the case may be 2A now 2A we have not seen 2A, so 2A we have seen 1, so we have to take care of 1 so under subsection 1 shall lapse, oh oh if you have taken option 10-1, that you will go to Composition Scheme so when will the current year lapse shall lapse with effect from the day on which his aggregate turnover during financial year, this financial year means current financial year current financial year aggregate turnover during financial year exceeds the limit specified under subsection 1 exceeds the limit specified under subsection 1, what does it mean? it means that in current year current financial year here, the 1% tax will lapse when in current year aggregate turnover aggregate turnover exceeds 1.5 year exceeds 1.5 year what does it mean? if I explain it here if I have to explain it then here preceding financial year and current financial year you can draw it in the notebook otherwise these mark notes will be found okay, so here preceding financial year and current financial year okay, so preceding financial year it doesn't appear to be taxed because it appears to be taxed preceding financial year is that it appears to be that I have to find what will I get to the current year which will be taxed in current year what will I get to 1% taxed which will be taxed so now let me see here how do they say it? what do they say? अगर प्रिसीदिंग फिनांशल यर में, मेरा एग्रिगेट टर्न और, एग्रिगेट टर्न और, डज नॉट एक्सीड्स, डज नॉट एक्सीड्स, डज नॉट एक्सीड्स, 1.5 C.R. मत करना, 1.5 C.R. तो, यस, ओके, मैं कमपोजिशन स्केम के लिए इलिजिबल हो जाओगा इलिजिबल, मेरी इलिजिबिलिटी आजाएगी, for composition levy, composition levy, तो अब मैं current year में composition scheme ले सकता हो, अब current year में क्या, पूरे साल मुझे 1% का option मिलेगा, नहीं, पूरे साल नहीं मिलेगा, मतलब यहाँ पे, जब current year में, मुझे 1.5 C.R. तक, मेरे aggregate turn or, okay, aggregate turn or, 1.5 C.R. तक मुझे option मिलेगा, और जैसे 1.5 C.R. खतम हो गया, मेरी skim lapse हो जाएगी, मतलब क्या, मतलब समझे लो, April, May, June, July, तो April, May, current year का, June, और July, और July, ठीक है, तो April में मेरा turn or हुआ, okay, समझे लो, मेरा April का value है, 30 lakh, May का value है, 20 lakh, okay, June का value है, June का value है मेरा value of supply, ठीक है, June का value है 80 lakhs, और यहाँ पर, 10th July का, 10th July का, मेरा value, okay, 10th July का मेरा value, तो 30 lakh, 20 lakh, कितने हो है, 50, 581,80, और यहाँ पर 10 July का मेरा value है, 20 lakhs, तो अब, जैसे जुलाई, और मैं August भी ले लेता हूँ, August, ठीक है, तो यह period में, मैं tax जो है, मैं, यह period में tax 1% ही दोगा, मतलब, यहाँ पर, यहाँ से लेके 10th July तक, okay, tax is payable, GST is payable, payable, C GST, at the rate 0.5%, और S GST, at the rate 0.5%, S GST 0.5%, C GST 0.5%, लेकिन, अब, मेरा 10 July को स्कीम, शाल बीद्राओ, शाल बीद्राओ, मेरी स्कीम लाप्स हो जाएगी, 10 July को लाप्स हो जाएगी मेरी स्कीम, और, अब इसके लाप्स हो जाएगी, तो जैसे मेरा 1.5 करोर को स्कीम लेगी, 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 तो जैसे मेरा 1.5 करोर को स्कीम ले at normal rate, GST आपको normal rate से देना है, देहन से देखिएगा, GST is payable at normal rate, normal rate से आपको tax देना है, आई बस समझ में, yes or no, okay, तो normal rate से tax देना है, तो, अगर current year में आपका देड़ करोर क्रॉस हो जाता है, तो composition scheme withdraw जाएगी, लापस जाएगी, सेक्शन 10.3 के साप से, अगर आप special category of state में तो 75 lakhs, current year में 75 lakhs, और यहां लिखना है तो लिखना है, लिखना है, लिखना है, लिखना है, तो लिखना है, तो बटब यहाँ पर, यहाँ पर, वहाँ पर आप पर प्रिजूम कर चलना है, कि 1.5 करोड नॉर्मल स्टेट्स के लिए, प्लस 3 special category of states के लिए, आसाम, इमाचल प्रदेश और कश्मिर, बाकी special category के लिए 75 lakhs, मतलब प्रिवेस यर भी 75 lakhs, और करेंट यर भी 75 lakhs, तो एक बार फिर से, इस कीम देखो कैसी है, इस कीम है, कि अगर आपका प्रिस्टिंग फिनांशल यर का अग्रिगेट टर्न और 1.5 कर यर यर 75 lakhs से कम होगा, तो आप कंपोजिशन स्कीम के लिए इलिजिबल हो जाओगे, और आप अगरिगेट टर्न और, मतलब सब टोटल करते करते करते, सुझे दैन से, टोटल करते करते करते, एगरिगेट टर्न और जिस दिन आपका देड करोर करेंट यर में आ जाएगा, उस दीन यह स्कीम लिप्स हो जाएगी, और यहां पना इस के आगे इसके आगे hect Augen व और यहां तक जो टाइक्स दिया वह आपको 0.5, 0.5% से दिना पड़ेगा अगर अगर मैनिफेक्शनर या ट्रेडर होगे रिस्टोरेंट और कैटरिंग होगा तो आपको जो है वह 5% से दिना पड़ेगा आपको यह स्किम समझ में आई होगी आई और नहीं बोलो हाँ ठेक है आगे का डिस्क्रिशन जो बहुत इंपोर्टेंट है वो नेक्स वीडियो में दिखेंगे अर्षाव. अ. आओ. आ. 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 झाल झाल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 तक मतलब झाल झाल विए झाल और आपका यहां का वाल्यू जो है एक यहां की वैल्यू थर्टी लाक्स, फिर यहां शप्लाए हुआ, और सप्लाए हुआ है, जो है यहां की वैल्यू एटी लाक्स, 80 lakhs और तीसरा supply में में यहां से हुआ और यहां का value जो है supply का 40 lakhs 40 lakhs में में तो ऐसे केस में यहां आपकी current year में aggregate turn or यहां current year में आपका aggregate turn or exhaust हो गया तो आपकी कमपोजिशन लेवी लैप सोजाएगी, ठीक है, तेक्टिशन तेन 3 के साफ से, आपकी कमपोजिशन लेवी लैप सोजाएगी, तो अब, मतलब क्या, मतलब आपको यह ट्रैक रखना करेंटीयर में, तो थेह के और protagon कोगम?!? जैनि you like! पहले थे सागेड करहें में आपन देते हैं अजैनि के लिए क संेडरे आपना समंचे। नियूरीम व Means आपोगम आपने क्लाइंटस है शाच मैं अजानिए तब निर आपनी क्लाइंटस करें वे टीनो प्रांचेस आपको अपको ठाख राख ठाख नापड़ेगा और जिसका पहले 150 लाक्स में जैसे आपका पहले 150 लाक्स च्रोस हो जाता है, कुम पोजिशन की में लाप्स हो जाएगी, कुम पोजिशन की में लाप्स हो जाएगी। तो उमेजो और जिसे 2nd April को निकला। यह सेकें आपका कंसाय्मिंट तेन्थ एप्रेल को निकला। यह अर यह उपका यह शुद्ग्वे में को निकला। 15 निकला। तो 15 ने को आपकी कंपोजिशन लेवी की विड़ो हो। आपकी कंपोजिशिशन लेवी विद्ट्राइब देड़ को, देड़ करोड खतम है, तो अब आपको टैक्स कैसे देना है, अब एक सवाल आपका बड़ा सिंपल सवाल है, और देहान सा सुनना, किसे ने मिसमत करना है पॉइंट, कि सर जब 1% काम टैक्स देंगे, पेले देड करोड पे, तो तीनो का मिला कर, तीनो का मिला कर, क्या एकी स्टेट में देगे क्या, तीनो का मिला के एकी स्टेट में, समझ लो महाराष्ट्र में हमारा है तो महाराष्ट्र में तीनो स्टेट का 1% दे दिया, नहीं, टैक्स पे करते वक्त, कमान, टैक्स पे करते वक्त, आपको 1% of turn or instead देखे गए देखे टेखाओ चाहिग है को सटेट işi को सटेटवाई देखाओ देखाओ थैण इस देखा है मतलब महारास्तर स्टेट का टेक्स महारास्तर सेट में देखे एग देखे हैनि यह का C GST और महारास्तर का SGST 0.5%, 0.5%, 0.5%. How much did this happen? 30 lakh lakhs here, 0.5%, 30 lakh가 1%, 30 lakhs, 0.15 lakhs here and this, 0.15 lakhs, 15,000, okay, there is 15,000,000, what returned once in Maharashtra, okay, payable in Maharashtra, पेबल इन महराष्ट्रा, okay, यहाँ पे 80 लाग हुआ, 80 लाग हुआ तो CGST, 0.5%, SGST, 0.5%, okay, तो यहाँ पे 0.4 लाक्स, और 0.4 लाक्स, okay, यह आपका पेबल इन गुजरात, यह आपका पेबल कहाँ पे आएगा, पेबल इन गुजरात, ठीक है, और यह जो है, यहाँ पे CGST, 0.5%, SGST, 0.5%, तो यहाँ पे 40 लाक्स का 40 लाक्स, यहाने 0.2 लाक्स, और 0.2 लाक्स, जो है, okay, पेबल इन, कहाँ पेबल आएगा, देली, पेबल इन डेली, डेली, ओसी, तो यह पोइंट का समझे it, आपको टैक्स जो बुएना है, वो तो स्टेट का टर्न खरे, यह state का turn or यहाँ पे 30 लाग, यह 80 लाग और यह 40 लाग, तो आपको tax pay करते वग, state के turn or के basis पे देना है, सुने क्या मेरी बात, state के turn or के basis पे देना है, पर, पर, आपका जब यह decide होगा कि कब laps होगा, लाप्स होने के लिए aggregate करना है, सुनो, याने आपकी limit cross हुई की नहीं हुई आपकी limit cross हुई की नहीं हुई, उसके लिए आपको aggregate करना है, एग्रिगेट करना है, पर, टैक्स आपको जो है, state wise देना है, मतलब, aggregate turn or हम, composition scheme में दो परपस के लिए लेंगे, एक, प्रिसेडिंग financial year की total करने के लिए, वो हमें यह बताएगी कि current financial year में हम eligible है या नहीं है, वो हमें यह बताएगी कि current financial year में हम eligible है या नहीं है, आप यह बात समझ रहो, तो उससे हमें यह पता चलेगा, और, current year में, current year में हम aggregate turn or 1.5 CR इसके लिए लेंगे कि हमारा composition लेवी कब लैपस होगा, तो हम aggregate turn or दो बार लेंगे, previous year और current year में हमारा composition लेवी कब लैपस होगा, जब तीनों का मिलाके aggregate turn or cross हो जाएगा, और उसके बाद में tax पे करने के लिए, हम aggregate पे नहीं देंगे, क्योंकि कोई एकी स्टेट में tax नहीं दिया जाएगा, बादी के स्टेट चिलाएगे, तो टैक्स जब दोगे तो आप टैक्स टरन और इन स्टेट पी दोगे, लेकिन, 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 लेकिन क्या मतलब यह हुआ बटा यहां पर कि अब आपका स्कीम लैप्स हो गया अब यहां 25 में को 25 में को अगर अगर आप अगर शेस्fahrण रोग यह आपको टैग्स देते व्क स्टेट वाइस सेट वाइस पर साससाथ मैं ओम आप जब टो यह जब लिमिट करेंगा झाच करना पड़ेगा, कि यह भी चेक करना पड़ेगा कि आपका लिमिट 1.5 बाइड सी आर करोस नहीं होगा इसले सबी ब्रांच इस पर ट्रहक रखना पड़ेगा और जैसे 1.5 बाइड सी आर क्रोस हो गया तो उसके बाद में जो एक याद एक यह लाग तीस लाग, टी सो एक सोद़र एक सो दस to За रान टेन तेन 40 जाओ रौकछे। और बाकी जो 10 है उसक्योर नॉर्म रेड्ट, इस तरह से ये अग्रिगेट टनोर और ये स्कीम जो है आपको मिलेगी, एक फिर से आपको अग्रिगेट टनोर प्रिषी इनांशल यार, इलिजिबिलिटी के लिए ले ले ले長े इंग्रिगेट करना है क्योंकि ये देखना है कि next, पेमेंन करतेव कित के अच्ट अच्ट तरुन ए पे करना है, तविम ए टाइब तरुन ए खिल करना है, तो यह तब आपको ध्यान रखना है, यह बड़े इम्पर्टन चंसेप्त है, आपको समझ में है यह बात, यह सर्नो अच्छ अच्छ था अरे तू सु घडू तु चलो कर लेना अब टन एंगीड कर लेना बटनीज स्थेट कीशप्ट कीशप्ट अपको यहार ठानर तेट कीशप्लियागए ंौन एकस्परण या इंटेस फाफ्ल इनलरेडे इस Сप्ले उन टानर इस क्ysisप्टे इस Harry शुप्लिया इंट्सिटेटी ब्स यप्टी इस तो दोस्तों आपको हमने यह discussion देखा जिसमें payment जो है जब भी आप half percent payment CGST और SGST का दोगे तो यह half percent payment जो होगा यह turn or in state का होगा अगर आप यह बात यहां समझ रहे हो तो यह turn or in state का होगा यह turn or in union territory अब turn or in state और turn or in union territory की definition आपको याद होगी तो लगबग aggregate turn or जैसी है हमने last वीडियो में देखा all taxable supply, invert supply under RCM, exam supply भी consider होगा जिसमें only exam nail rate I repeat, only exam nail rate और non taxable supply उसके बाद में export supply उसके बाद में यहां पर अगर देखा जाए तो इंटर स्टेट सप्ला है तो यह state wise पे किया जाएगा लेकिन आप eligible होगे क्या जिसके लिए aggregate turn or की limit ली जाती है वो जो है यहां पर इसके basis पे लिया जाता है कि preceding year का आपका aggregate turn or sub का मिला के और current year का आपका जो limit or lapse नहीं होना चाहिए चलो, आगे बढ़ते हैं, थोड़ा मैं यह बात पर आपका धालना ना चाहोगा कौन सी? Manufacturer होगा तो यह situation में आपका half percent of turn or in state होगा half percent of turn or in state होगा, cgst half percent, sgst half percent, restaurant catering होगा तो 2.5% यह भी turn or in state ही का है उन्होंने, restaurant catering भी turn or in state होगा लेकिन जो clause C है, यह clause C थोड़ा अलग बात करता है clause C क्या कहता है? कि half percent of turn or of taxable supply of goods and services in a state और turn or in your territory in case of trader मतलब क्या है? यह अगर table देखोगे तो table में और clarity आपके सामने आएजी क्या? Manufacturer तो turn or in state वर्ड यूज़ किया है उसके बाद में restaurant catering तो turn or in state वर्ड यूज़ किया है जब pay करोगे तो state wise pay करोगे और जो state का turn or होगा उसके बेस पे लेकिन यहां पर यह जो trader के लिए है trader के लिए उन्होंने देखो धान से उन्होंने वर्ड यूज़ किया है turn or of taxable supplies of goods and services in a state turn or of taxable supplies of goods and services in a state अब इन दोनों में फरक क्या है? turn or in state और turn or of taxable supplies of goods and services in a state चलिए मैं आपका धहन इस discussion पे लाना चाओगा अगर हम यह discussion ले तो next difference between अगर मैं यहा लो तो difference between turn or in state turn or in state and turn or of taxable supply just a minute turn or in state for manufacturer or a restaurant catering etc and and turn or of taxable supply turn or of taxable supply of goods or services sorry goods and services goods and services inner state inner state अब यह दोनों का difference दिखाओ अगर आपको turn or in state की definition याद होगी अगर आपको याद होगा definition part तो हमने turn or in state की definition ऊपर देखी थी turn or in state की definition हमने यहाँ पर अगर आपको याद होगा तो section 2 112 में turn or की definition देखी थी all taxable supply, exam supplies, export of goods and services and interstate supply जिसमें GST इंक्लूडनी होगा वह आपस हमारे discussion पर आते हैं in state or ut यह definition क्या कहती है पहला all taxable supply all taxable supplies of goods or services okay all taxable supply of goods or services except invert supply invert supply under RCM invert supply under RCM ठीक है उसके बाद में second exam supply exam supply अब एक्जम सप्लाय में यहां तीन सप्लाय आते हैं कान से तीन सपिला याह व właści एक्जम गजसाव चौक कर दो जांके हैं बाता हैं बेख सप्लाय कॉमन बतार बतां वाली एक्जम सप्लाय में वाली इंगंट हिग रग्जम सप्लाय में हिं रुष यजा differd was और दोли एड़ous प्जीक नहीं प्वाल ट nessa टन्यूल टन्यूल सप्ला मतलब अल्कोल, पेट्रोल, डीजल बगर उसके बाद में थर्ड वाला जो है यहां थर्ड वाला एक्सपोर्ट सप्लाई एक्सपोर्ट सप्लाई अफ गुड्स और सर्विसेज goods or services, export supply of goods or services और next, interstate supply interstate supply तो यह जो है, ओके यह आपका turn on in state आएगा अब यह turn on in state का मतलब क्या? अब manufacturer को, ध्यान से सुनना manufacturer को 1% of turn on in state देना है manufacturer को 1% of turn on in state देना है मतलब क्या? मतलब यह कि आपके turn on in state में जो जो include होगा, सब एड करके 1% सब एड करके 1% तो ऐसे situation में, manufacturer जो 1% देगा तो अपने सभी taxable supply लेगा सुनना मेरी बात अपने सभी taxable supply लेगा प्लस exam supply भी आड करेगा और वो exam supply एड करके उसका 1% हाँ मेरी बात सुनो exam supply एड करके उसका 1% नील रेट supply भी एड करेगा और उसका 1% उसका 1% उसके बाद में यहाँ पर बाकी जो supplies है और के तो इन सिम्पल वर्ड यह टेन वन कहता क्या है तेन वर यह कहता है कि मैनिफैक्चरर को 1% टॉप टॉर इंस्टेट देना है और उसके टॉर इंस्टेट में हमने जो जो भी इंक्लूड किया है अल-taxable supply, exam supply, nil rate supply, non-taxable supply, उसके बाद में export supply, interest rate supply यह सब कंसीडर करना है लेकिन मैं आपको एक बात बता देता हूँ यह जो non-taxable supply है यह consider नहीं होता है मैं आगे section 10-2 में बता दूगा 10-2 हमारा explain होना बाकी है सिब लिख लो आप, यह exam supply, not to be considered not to be considered, exam supply, क्यों, as per बस आप 10-2 लिख दो, not to be considered यह भी, यह exam supply, non-taxable supply, नहीं होता है दूसरा, export supply, not to be considered लिख सिब नहीं समझ में आपा, तू भी लिखो not to be considered for payment as per section 10-2 और यह interstate supply भी, not to be considered not to be considered अब मतलब क्या आगे मैं इसके बाद हमारे एक discussion चालोगा और वो उसमें मैं बता होगा कि अगर आपका non-taxable supply होता है तो composition levy मिलती ही नहीं है मेरी बत हैं से सुनना non-taxable supply होगा तो यह scheme के लिए आप जाए नहीं सकते हैं export supply होगा export interest rate माना जाता है तो यह scheme के लिए आप जाए नहीं सकते • proudly on the same standard इसके लिए आप जाए नहीं सकते यह restrictions आगे section 10.2 में है पढ़ाओगा त्रस्ट मी अभी बस मैं जितना कह रहा हो सुन लो, और के टेंटू में ये कहा गया है कि अगर कोई supplier non-taxable करता है तो उसी वक्त कंपोजिशन के लेवी विड्रॉ कर ली जाएगी, विड्रॉ कर ली जाएगी, एक्सपोर्ट सप्लाय करता है तो उसी वक्त विड्रॉ कर ली इन सप्लाय कर ली जाएगी, मतलब इन सप्लाय पे आप कंपोजिशन लेवी ले ही नहीं सकते हैं, थोड़ा इसको दूसरे वे से समझाओ क्या, मतलब क्या कि बाकी अगर सप्लाय होगे, टैक्सेबल होगा, वल्ली एक्जम्ट होगा, या नील रेट होगा, तो ही आपकी कं बाका पंपोजिशन लेवी सेह सालामत रहेगी और आप 1% का टैक्स दे पाओगे, आक्के तो ये तीन सप्लाय जो है, ये तीन सप्लाय होगा, वो अलओ करते हैं, ये तीन सप्लाय होगा, बाका ध्यों現在 a wouldyou in the Equal Commission website, भाकी का मतलब यह है कि अगर बाकी मैनिपक्शि को अगर 1% देना है तो 1% of turn or in state, अब turn or in state में taxable supply तो ले नहीं है, taxable supply of goods or services, plus exam supply का holy exam भी लेना है, वो भी add करना है, problem solve करते हैं देना है, okay, 1% of what, 1% of taxable supply, plus holy exam supply, plus nil rate supply, ये तीनों add करके उसका 1% आपको देना है, हाँ, बाकी supply turn or in state में आते हैं, पर composition लेवी के लिए important नहीं है, I repeat, मेरा ये statement बहुत important है, बाकी supply turn or in state में आते हैं, पर composition लेवी के लिए important नहीं है, क्यों, क्योंकि बाकी supply अगर होगे, तो composition लेवी वो supply पे मिलती ही नहीं है, और immediately withdraw हो जाती है, मैं आगे section 10-2 में पढ़ाओग इसलिए बाकी supply कोई काम के ही नहीं है, especially for composition लेवी, क्योंकि वो withdraw हो जाएगा, तो फिर से एक बार रिपीट करता हूँ, अब ध्यान से सुना, मैं जो कह रहा हो, कि अगर आपका non-taxable supply होगा, export supply होगा, export supply भी interstate माना जाता है, या interstate supply होगा, तो इस supply पे आप composition लेवी नहीं लगा सकते हैं, और उसी वक विड्राओ जाएगा, मतलब इस supply पे आप 1% से tax नहीं दे सकते हैं, और आपकी बाकी supply की भी composition लेवी विड्राओ जाएगी, तो मतलब आपको mainly turn or in state में तीन ही supply allowed है, कौन से तीन supply allowed है, और कि taxable supply of goods or service, exempt में वोली exempt और नील रेट, और यहां manufacturer को, या restaurant catering को, I repeat, manufacturer को और restaurant catering को, यहां पे 1% top turn or in state मतलब यह तीन add करके देना पड़ेगा, या restaurant catering को 2.5% प्लस 2.5% तो 5% यह तीन हो कर देना पड़ेगा, तो यहां अगर मैं इस तरह से पढ़ाओ, तो यहां पे बेटा क्या होगा, यहां पे बेटा कुछ इस तरह से होगा, यहां से सुनियेगा, इस तरह से लिया जाएगा, कि manufacturer, एक मिनाटा, payment of tax in composition scheme, payment of tax in composition levy, in composition levy. पेमेंट of tax in composition levy, manufacturer, manufacturer होगा, तो यहां 1% of turnover in state or UT, equals to 1% of, क्या, taxable supply, 1% of taxable supply, 1% of taxable supply, plus taxable supply, plus exempt supply, sorry, वोली एक्जम्ट supply, प्लस, निल रेट supply, निल रेट supply, आपको यह बात समझ में आ रही है, तो यहां पे, क्या, manufacturer 1% किसका देगा, ओके, इसको थोड़ा मैं जूम करूँ, तो manufacturer 1% taxable supply, प्लस, वोली एक्जम्ट supply, प्लस, निल रेट supply, वो 1% of turnover in state, यह इस तरह से निकाला जाएगा, यह बाकी other supply कोई काम कि नहीं है, ओके, दूसरा restaurant और catering होगा, तो, restaurant और catering होगा, तो यह जो देंगे, 5%, यह 2.5%, 2.5% of turnover in state, turnover in state or UT, equals to 5% of, yes, same, 5% of, इस तरह से, तीन supply को add करके, उसका 5% दिया जाएगा, आई बीरी बात समझ में, तो 1%, 1% calculate करने के लिए, अगर वो बंदे का, okay, taxable supply होगा, वोली एक्जम्ट supply होगा, यह निल रेट supply होगा, तो उसका total 1% होगा, समझ लोग कोई manufacturer है, stationery के अलग-अलग atoms बना रहा है, सुनेगा, manufacturer है, stationery के अलग-अलग atoms बना रहा है, ठीक है, manufacture करके, sell कर रहा है, तो यह situation में, उसकी कुछ stationery exempt होगी, कुछ stationery taxable होगी, कुछ stationery यहां पर नील रेट होगी, तो यह अधर एड करके उसका 1%, सर गोवर्मन न ऐसा क्यों किया, बई लोगिकली देखा जाया, तो 1% of taxable supply होगी लेना चीए, ओके 1% of exempt supply क्यों कम्पोजिशन लेवी में, 1% of need rate supply क्यों कम्पोजिशन लेवी में, सर, ओके, लोगिकली, एक्जम सप्लाय पर वैसे कोई टैक्स ही नहीं लगता है, नील रेट सप्लाय पर वैसे कोई टैक्स लगता ही नहीं है, तो हम ऐसे सप्लाय का टैक्स क्यों दे जो अल्रेडी एक्जम्ट है, मेरी बात समझ में आ रहा है, हम ऐसे सप्लाय का टैक्स क्यों दे जो तो अर्ड़ी एक्षम्ट है, उल्रिदी एक्षम्ट है, बाहिन परसेंट ओफ टैक्षिपल सप्ला है, तो गौरमेंट कहती है, सब्सक्राइब नौर्मेंट कहती है, कि अभी तो आप कहे रहे हो कि सेपरेट बुख सब अपको मिंटेन ना बहुत नहीं है, आपको यहाँ पे सचेहरें रिकॉर्ट की पिंग नहीं रखना है आपको सिभ टर्न और रिकॉर्ट रखना है अब हमने ऐसा कहा कि उन परसेंट औन एक्सीबल शपला आपको तेखसेबल सपला है तो आपको फिर रिकॉर्ड मेंटेन क्या रहा हुआ है पुट टूगेदर सब मिला के खतम करोना हाँ कोरोना सब मिला के खतम करोना एक बार का क्यों आप यह कि पूरा टोटल जो है कि सेपरेड रेकॉर्ड मेंटेन करते हो वन परसंट आप टैक्सिबल सप्ला है और हम एक ही परसंट ले रहे हैं हम कौंसा पांच बारा या अठाई से एटीन परसंट ले रहे हैं तो गौवर्मिंट ने सिधा सिधा मैसेज दिया और वो इंडूस्ट्री को बेनिफिशल हो त कमपोजीशन स्कीम ले नहीं बेनिफिशल हो तो ना ले ओप्शन आपके पास है कमपोजीशन लेवी को आपके लिए है आई बास समझ में आपके तो ऐससे सिचुएशन है वेटा वन परसंट आप दिस टैक्सिबल प्लस वली एक्जम प्लस नियल रेट सप्ला है इसका वन वो बोलते 1% of turn on in state, turn on in state में आपको यह तीनों supply लेने पड़ेंगे बाकी के supply लेने की जरुवत नहीं है क्योंकि composition लिए उसका apply नहीं होती है तो यह तो था बेटा turn on in state लेकिन दूसरा word जो defined नहीं है पर आपको कैसे interpret करना है specially trader के लिए trader के लिए वो कहते है, trader के लिए वो कहते है, turn on of taxable, turn on of taxable supply, turn on of taxable supply, of goods and services, services in a state, inner state और यूटी, हाँ, यह उन्होंने जो term यूज किये बेटा, okay turn on of taxable supply, inner state और यूटी, यह term किसके लिए यूज किया यह उन्होंने ट्रेडर वालों के लिए, C clause में जो आते है, उनके लिए यूज किया है, मतलब क्या message देते है वो, अब इसके पीछे, मैं थोड़ी आपको history बता होगा, और उनका message क्या है, यह बता होगा, ठीक है, क्या हुआ कि जब गुजरात के इलेक्शन थे, तो सभी ट्रेडर GST के आने के बाद बहुत नारास्ते, especially retailers, trader community, उनका यह कहना था, कि मेरी grocery shop है, मेरी hardware shop है, और कि बहुत से प्रड़क मेरे एक्जम्ट है, मैं एक्जम्टे टैक्स क्यों दूँ, क्यों दूँ मेरे trader community का बहुत जादा strong objection था, कि मैं एक्जम पे टैक्स नहीं दूगा, आपको जो लेना है, आप सिफ टैक्सेबल जो है, उसके लिए लो, मैं उतना record maintain कर लोगा, जो टैक्सेबल है उसका, composition levy में, गौवर्मेंट पहले तो एक साल नहीं मानी, पर गुजरात के इलेक्शन के वज़े से और GST के ऐसी को strict provision के वज़े से, तो फिर, okay, as a relaxation government ने act amend कर दिया, अब मोदी जी के हाथ में, जब मूड वा तब 9 बचके 9 मिनिट पर आ जाएगे, okay, in short, अब वो आते हैं, तो मन में ऐसा लगता कुछ तो गड़वड होने वाली है, तो यहा, मैं मोदी जी के अगेंस में नहीं हो, जस्ट बजाग कर रहा हूँ, ठीक है, तो ऐसे situation में बेटा, जहां तक देखा जाए, तो turnover of taxable supply of goods or services in a state, तो trader को, I repeat, trader को, उन्होंने only taxable supply पे 1% लगा है, मतलब क्या, मतलब taxable supply तो लिया ही जाएगा, टैस्केबल supply लिया जाएगा, पर यह exam supply consider नहीं होगा, nil rate supply भी consider नहीं होगा, और बाकी तो consider होते ही नहीं है, बाकी तो consider होते ही नहीं है, मतलब क्या, मतलब यहाँ पे अगर simple word में कहूँ, तो यहाँ, ट्रेडर जो है, ट्रेडर विल पे only on taxable supply, यानि अगर वो ट्रेडर होगा, तो ट्रेडर 1% of taxable supply का ही देगा, 1% of taxable supply, taxable supply कहीं वो पे करेगा, वो exam supply add नहीं करेगा, वो nail rate supply add नहीं करेगा, तो ट्रेडर यहाँ पे 1% of taxable supply, goods or service देगा, तो गवर्मेंट नहीं यह amendment कर दी, और ट्रेडिंग कमीटी को, मतलब यहाँ, जो ट्रेडर's community है, उनको खुश कर दिया, कि चलो ठीक है, हम manufacturer के लिए turn on in state ले रहे हैं, उसमें taxable plus exam plus nail rate सब आड होगा, लेकिन ट्रेडर के लिए हम सिर्फ taxable का 1% लगाएगे, खुश, ट्रेडर के लिए हम सिर्फ taxable का 1% लगाएगे, ओके, देन, सब खुश, तो यह था बेटा, यहाँ पे difference in turn on in state, and turn on of taxable supply of goods or services in a state, I hope you understood, अपकोई student का यह सवाल भी आ सकता है, क्या, सर, कही तो भी आपने एक चार्ट में लिखा के लिए था, taxable supply also includes exempt and nail rate, तो अगर यहाँ पे इनोंने कहा, कही तो भी मैंने आगे आगे आपको पहले का था, कि taxable, दो टाइप के अपने supply देखे थे, taxable and non-taxable, taxable supply includes chargeable supply, exam supply और nail rate supply, वो फिर्फ एक general discussion आपके knowledge के लिए था, उसको composition लेवी में मत लगाना, नहीं तो कोई ऐसा भी interpret कर लेगा, ट्रेडर को 1% of taxable supply काया सर, तो वो taxable supply also includes exam supply, तो उनको भी exam supply add करना पड़ेगा, नहीं नहीं अभी note कर लो, यह interpretation यहाँ मत लगाना, नहीं तो भी बतल भी नहीं था, उनको भी turn or in state कहना था, उनके लिए भी, okay government ने फिर turn or in state कह देना था, government ने उनके लिए special amendment की, तो government को object समझ लो, government को object यहाँ पर बहुत clear था, government यहाँ पर उनको सिफ taxable supply जो थे, मतलब exam छोड़के, नील छोड़के, जो taxable supply थे, उसका ही 1% लेना चाहती है, in case of trader, I hope you understood, चलो, discussion को आगे बढ़ाते, next page पर मैंने कुछ problems लिये है, वो problems solve करने की पूशिश करते है, देखो, यहाँ पर, following example, assume that aggregate turner of preceding financial year does not exist 1.5 CR, नीचे जितने भी examples आप देख रहे हो, इसमें यह अजूम करके चलो कि आपका turner देख करोर के नीचे है, मतलब you are eligible for composition scheme, आपको composition scheme मिल जाए कि, ठीक है, if supplier does not want to offer composition scheme, अब उसको मिल रही है, example वने उसको composition scheme मि लेना चाहता है, अगर वो नहीं लेना चाहता है, तो वो normal rate से tax देगा, calculate net tax payable, okay, if GST rate is 12%, GST rate 12% दिया है, तो देखो, उसने कुछ goods खरीदे, using nail rate, okay, हाँ, ऐसे कुछ inputs जो nail rate में use हुए, और ऐसे कुछ inputs जो taxable supply में use की है, ठीक है, तो यह उसके purchases है, और उसके outward supply में, outward supply में, nail rate supply है, exam supply है, और taxable supply है, अब मैं आपको एक बात बता दू, धान से सुनो मेरी बात, अगर वो normal scheme में है, तो nail rate पे तो tax नहीं देगा, nail rate पे no tax payable, no tax payable, यहाँ पे nail rate पे तो नहीं देगा, उसके बाद में, exempted पे, exempted पे no tax payable, इस पे भी tax नहीं देगा, exempted पे, क्यो और वो other taxable supply है, पंदरा लाग, तो यह जो other taxable supply है, इसके ओपर GST देगा, तो now, इसके ओपर 12% का GST आएगा, तो, यहाँ पे, tax on taxable supply है, tax on taxable supply है, तो यहाँ पे 12% of 15 lakhs, 12% of 15 lakhs, कितना था बेटा 12% of 15 lakhs, ओके, निकालो, यहाँ पे, 18,000, यह आपका 18,000 आएगा, उसके बाद में, less, less ITC भी मिलेगा आपको, ITC, input tax credit, क्योंकि आप normal scheme में हो, normal scheme में हो, तो आप taxable जो supply है, उसका 12% से tax दे रहे हो, आपको ITC मिलेगा, अब ITC में आपका 2 purchases है, एक वो purchase है, जो exclusively nil rate में use हुआ, तो आगे जब मैं ITC पढ़ा होगा, अगर आपकी कोई purchases, और वो exclusively exam में use होती है, तो उसका ITC नहीं मिलता है, वैसे आपने वैट में पढ़ा होगा, इंटर लेवल पर, लेकिन अभी मैं बता देता हूँ, अगर कोई purchases है, और वो exclusively nil rate के लिए उसका ITC नही services, input services, use in taxable supply, use in taxable supply, तो वो कितना, तो 10 लाग, rate में 12% ही अजूम करके चलता हो, input का भी, into 12% याने, यह तो आपका, 15 लाग, sorry, वही 1,80,000 है, और यह 1,20,000 आएगा, 1,20,000 आपको ITC मिल जाएगा, 1,20,000 आपको ITC मिल जाएगा, और नेट टेक्स पेबल, नेट टेक्स पेबल आपका रहेगा, कितना विटा, 60,000, यह 60,000 आपको टेक्स एना पड़ेगा, अगर आप नॉर्मल स्किम में हो, 2nd, if supplier offer composition, अगर आप, वही प्रॉब्लम, लेकिन आप composition के लिए आप करना चाहते हो, सुनो देहन से, आप composition के लिए आप करना चाहते हो, आपके आउटवर्ड सप्लाइ में नील रेट है, एक्जम्ट है, और अधर टेक्सिबल सप्लाइ है, ठीक है, तो यहाँ पे इनवर्ड में आपका दो पर्चेसे से, पर अब इनवर्ड कोई काम का नहीं है, क्योंकि आप composition स्कीम ले रहे हो, और composite rate आपको 1 परसेंट है, तो आप composition scheme में जा रहे हो, तो आप composition scheme में जा रहे हो, तो ऐसे case में, आप ITC तो नहीं लोगे, आपका जो आउटवर्ड सप्लाइ उसका 1 परसेंट होगे, अब इसमें supplier manufacturer होगा, तो कैसे होगा, और supplier अगर trader होगा, तो कैसे होगा, तो यहाँ पे मैं कुछ column इस तरह से करता Okay, उसके बाद मैं manufacturer, manufacturer, यह बड़ा important question है, manufacturer और trader, manufacturer और trader, ठीक है, अब यह, यहाँ देखिये, आप यह अपने notebook में solve करने कोशिश कीजिएगा, पर्टिकुलर्स, पर्टिकुलर्स में अब, यहाँ पे, value of nail rate supply, nail rate supply, manufacturer के इसमें consider होगा, manufacturer के इसमें consider होगा, पर trader के इसमें consider नहीं होगा, उसके बाद में value of exam supply, value of exam supply, manufacturer के इसमें consider होगा, वो add होगा, पर trader के इसमें नहीं होगा, और third value of taxable supply, taxable supply, very very important, तो यह यहाँ भी add होगा, और यहाँ पे भी add होगा, क्योंकि trader ship taxable supply का ही देगा, trader ship taxable supply का देगा, तो इनका turnor for composition levy, turnor for composition levy, तो यह जो turnor है, इसका कितना है manufacturer का, manufacturer का है 50 lakhs, और trader का 15 lakhs, trader का आता है 15 lakhs, यहाँ पे, तो CGST, यह था turnor in state, manufacturer के लिए turnor in state, और trader के लिए turnor of taxable supply, taxable supply, in state, turnor of taxable supply in state, और CGST, निकालो, SGST निकालो, CGST 0.5% और SGST 0.5%, तो यह case में आपका GST कितना निकलता है, तो 50 lakhs का, और composition scheme में tax जो आएगा, तो 50 lakhs का, into 0.5%, तो यहाँ 2,500, और यह 2,000, sorry, 25,000 और यहाँ पे 25,000 और यहाँ पे 25,000, ठीक है, और यहाँ कितना है था, बेटा, 15 lakhs into 0.5%, तो 7,500 और 7,500, 7,500, तो इस तरह से आपका tax पे होगा, under composition scheme, तो यह composition scheme में tax में, यह बात आपको बहुत ख्याल में रखना है, कि manufacturer और trader, manufacturer में, okay, exam supply, deal rate supply, taxable supply, यह तीनों add करना है, trader के case में only taxable supply of goods और services आपको add करना है, और next बेटा, टैक्स पे करते होग, यहने मैं आपको इतना कह रहा हूँ, confuse मत हो ना, जब आप current year में composition scheme मिलेगी या नहीं मिलेगी, उसके लिए aggregate turn or, उसके लिए aggregate turn or, फिर current year में composition scheme कब lapse होगी, उसके लिए aggregate turn or, मतलब उसमें exam भी लेना है, नील rate भी लेना है, तो जब आप eligibility check कर रहे हो, तो सब add करो, जब आप किस दिन lapse होगा, section 10.3 के ही साब से, तो सब add करो, aggregate, लेकिन trader के लिए, जब आप tax pay करने जाओगे, come on, जब आप tax pay करने जाओगे, तो आपको सिफ taxable supply का देना है, आपको सिफ taxable supply का 1% पे करना है, I hope you understood, एक question था बिटा, question यह है, whether GST is payable at normal rate under RCM, if taxable person is opting for composition scheme, मतलब यह taxable person अपने outward supply के लिए composition scheme ले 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 है, आउटवर्ट supply के लिए composition scheme ले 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 है, पर उसने कोई ऐसी service ले ले ली, ऐसी service ले ले जो reverse charge में, तो अगर उसने कोई ऐसी service ले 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 जो reverse charge में है, तो उसको पूरा tax देना पड़ेगा, मैंने आपको 10.1 में पड़ा है, 9.3, 9.4 को section 10 और रूल नहीं करेगा, आउटवर्ट supply के लिए composition scheme ले होगी, लेकिन अगर उसने कोई reverse charge वाला goods या reverse charge वाली services 9.3, 9.4 में लिया होगा, तो उसे पूरा का पूरा tax देना पड़ेगा, पूरा का पूरा tax देना पड़ेगा, तो जैसे उसके invert supply में legal service from individual advocate, तो legal service from individual advocate 18 lakhs है, और interest rate outward supply, other taxable supply 25 lakhs, calculate net tax payable, अगर आपका input tax rate 18% है और composite rate 1% है, तो भीटा देखो यहाँ पे, यहाँ पे आपको composite rate पे outward tax pay करना पड़ेगा, और आपको reverse charge में invert पे भी tax देना पड़ेगा, तो देखो यहाँ पे, आपाम पॉड़ेगा, तो वीट पाट जापका पिड़ेगा, तो है तो है Outward Supply समझ लें आपे CGST और SGST At the rate 0.5% At the rate 0.5% तो उसका Outward Supply 25 Lacks 25 Lacks into 0.5% बाराजार पांसो और बाराजार पांसो यह उसका Composition लें में आया ठीक है Second Tax Payable Tax Payable under RCM RCM on Legal Services Legal Services तो अड़र रेट 18% तो अड़र रेट 18% हुआ आएगा 18 Lacks का 9% यहने 1 Lacks 62 थाउजन 500 Sorry 1 Lacks 62 थाउजन और 1 Lacks 62 थाउजन मतलब यह तो ऐसा हुआ कि अपने Outward Supply पे आप 12,000 पासों ही दे रहे हो और Inward Supply पे आप 18% दे रहे हो यहने अपनी शादी आप रजिस्टर मेरेज कर रहे हो अपनी शादी आप रजिस्टर मेरेज कर रहे हो कंपोजिट कर रहे हो और अपने साले की शादी रिवर्स चार्ज अब साला मतलब रिवर्स चार्ज है पेटा तो आपने साले की शादी दुम्दाम से करें एइटीन परसेंट, यह वंदा यह है कि आप कंपोजिट सप्लाइ यह पर आर्सियम में सुनना आर्सियम में जो है जो यहां सर्वी से गूड्स करेंदों कि पूरा टैक्स देना पड़ेगा और अपनी शादी रजिस्टर मेरेज लेकिन अपने साले की शादी दुम्दाम से रिवर चार्ज यह साला आर्सियम में पूरा टैक्स देना पड़ेगा और अव एक इंपॉर्टन बदादा दाओ, साले की शादी अपने दुम्दाम से की तो भी आपकी वाइफ आपको क्रेडिट देने लाली नही नहीं है और सब लेकिन, आप प हीम वो तो सब करते है इंषट, फंफ हम आर्सियम को पर तााँसन हइब यह भी और आपको क्रेडिट भी नहीं मेलेगा, तैक्स भी दो और उर उर नहीं मेलेगा, हम फुरा पाल्ड़ण ओर प्रड़ेट, व्ल्ट्रव पे tejडिट कolph gonna टीड़ा बेगा और no ITC, यह बड़ा इंपोर्टेंट है, इसका ITC आपको नहीं मिलेगा, बेटा, सर मन नहीं मान रहा है, उससे मुझे कोई लेना देना नहीं है, no ITC, input tax credit, ITC भी नहीं मिलेगा, total tax देना पड़ेगा, तो यह total कर लो जितना भी आता है, okay, यहाँ पर, मतलब 174, 500, और 174, 500, तो आपको बेटा, यह तो दोनों चीज़े है, okay, reverse charge में tax देना पड़ेगा, composition dealer को, और उसका ITC भी नहीं मिलेगा, I repeat, ITC भी नहीं मिलेगा, without ITC पे करना है, ठीक है, तो yes, Salih की शादी धुमदाम से भी करो, और credit भी मिलने वाला नहीं आपको, चलिए, तो यह ता concept, regarding to, कि हमने 10-1 में, बहुत सी बात ही पड़ी, aggregate turn all, preceding year का, current year में कब lapse होगा, aggregate turn all, आपको branch wise लगाना है, यह भी हमने बात पड़ी, उसके बाद में, next, pay करतेवक आपको state wise जाना है, turn all in state, लेकिन manufacture और restaurant catering को turn all in state, उसमें exam supply, plus nail rate supply भी आड़ होगा, पर trader के लिए, सिर्फ taxable supply charge में, आपको पूरा tax देना पड़ेगा, without ITC, पूरा tax देना पड़ेगा, without ITC, तो चलिए, okay, यह था concept regarding to, यहाँ पे 10-1, अब थोड़ा next discussion, हम चालो करते है, 10-2 पे, हाँ, next discussion, हम चालो करते है, 10-2 पे, हाँ, तो फेटा, अब 10-2 की यह conditions जो है, conditions for composition scheme, मतलब 10-1 में, I repeat, 10- when में, जो composition scheme avail कर रहा है, उसे क्या शर्ते पूरी करनी पड़ेगी, तो यह conditions आपको दी गई है, यह conditions आपको जो है, आपकी eligibility fix करने के लिए, भी check करनी पड़ेगी, और current year में भी check करनी पड़ेगी, थोड़ा में इसको बाद में पढ़ा होगा, पर इसको समझ लो, मतलब यह condition दोनों year में applicable है, प्रसेडिंग financial year और current financial year, प्रसेडिंग financial year में नीचे दिये गए और preceding year में चीए होगे, आपने ये supply आपने ये supply प्रिसेडिंग एर में किया होगे तो आपको current year में composition scheme नहीं मिलेगी even though your aggregate turnor in preceding financial year is less than 1.5 CR पर आपने ये supply कर दिये ना तो आपको composition scheme नहीं मिलेगी ठीक है और अजिम करो कि आपने preceding year में ये supply नहीं किये इसले आपने current year में आपने current year में composition scheme लेली क्यों क्योंकि प्रिसेडिंग एर में आपने ये supply नहीं किये है ठीक है तो composition scheme current year में लेली पर current year में जिस दिन भी नीचे दिया गया supply आप जिस दिन भी करोगे उस दिन आपकी composition लेवी वीड्रो कर ली जाएगी अगर आप इसको दहां से पढ़ते देखो मैंने लिखा हुआ है और मैं सम्झाचे सम्झाचे आपको और इसको clarify करोगा देखो क्या कहते it means that if any of the following supply is made in preceding financial year then taxable person is not eligible for composition levy in current financial year मतलब अगर आपने नीचे दिया के कोई भी supply preceding financial year में किया होगा तो current year में आपको composition levy नहीं मिले की और next if no supply is made in preceding financial year but such supply is made in current financial year before crossing the aggregate turnover of 150 lakhs or 75 lakhs आपने पिछले साल ऐसा कोई supply नहीं किया hence you opted for composition scheme hence opted opted for composition levy opted for composition levy तो आपने प्रेसिटिंग financial year में ऐसा कोई supply नहीं किया इसला आपने composition levy लेली लेकिन current financial year में जो आपकी देड़ करोड की limit है वो देड़ करोड की limit के पहले अगर आपने इस टाइप का supply कर दिया होगा अगर आपने इस टाइप का supply कर दिया होगा तो उसी दिन prospectively I repeat उसी दिन prospectively आपकी skin withdraw कर ली जाएगे चलो इसका थोड़ा और अच्छे समझाता हो so as otherwise provided in subsection 1 he is not engaged in supply of service whether it is taxable or exempt taxable or exempt मतलब क्या अब मैं आपके छोटी सी बात जो हमने अभी तक एक्समेंने की बस बहुत लिटिल बिट ओपन करना चाहोगा डिटेल डिसकेशन आगे 2 पेजे से है complete 2 पेजे से है डरो मत so as provided in subsection 1 मतलब क्या अगर आप subsection 1 देखते हो उपर अमने subsection 1 पड़ा तो ये subsection 1 subsection 1 में यहां तीन लोग है manufacturer, restaurant, catering and trader ये composition लेवी आप्ट कर सकते है लेकिन प्रोवीजोट 2 जो मैंने आपको नहीं पढ़ाई प्रोवीजोट 2 में वो क्या कह रहे है कि कुछ लिमिट तक आप service दे सकते है इतना सेव किया है, कितनी लिमिट तो 5 लाक या 10 परसेंट अभी तक मैंने पढ़ाया नहीं है, आगे आपको पढ़ाऊगा डीटेल में डिसकेशन करेंगे 5 लाक या 10 परसेंट तो अब मैं 10-2 प्या होगा 10-2 A की पहली condition 10-2 A की पहली condition यह है बेटा, कि आप किसी भी टाइप की services प्रोवाइड नहीं कर सकते अगर आपको 10-1 की composition ले भी लेनी है सुनो, 10-1 की composition ले भी लेनी है तो आप किसी भी टाइप की services प्रोवाइड नहीं कर सकते एकसेप्ट आपको subsection 1 में सेव किया होगा सब सेक्शन वन में आपको दो जगा से हो किया है बताओ कौन से दो जगा से हो किया है एक रेस्टोरेंट और कैटरिंग और दुसरा प्रोविजो टू इतना ही सर्विस आप दे सकते हो इसके अलावा आपने कोई भी दुसरी सर्विस नहीं देनी चाहिए तो अब ब्रॉड से देशं मैं आपको यह गहू तो कॉम्पोजीशन स्किम जब 2017 में आई थी तो ग्त क्लियर वीव था कि सप्लेयर रवीज को कंपोजीशन स्किम नहीं देनी है मतब आप चौ़चिशन स्क्इम नहीं गने देनी है पहले old वी था अब 2 य है तो आ गया टेंटुय या लेकिन old था और government इतनी strict थी कि अगर कोई manufacturer, trader अगर अपने goods के साथ service देता है, I repeat, अपने goods के साथ service देता है, कोई manufacturer, trader, तो उसकी भी composition scheme नहीं मिलेगी, मतलब उसको भी composition scheme नहीं लेंगा है, या withdraw कर लेंगा है, तो मैं ये say otherwise under subsection 1, इसको थोड़ा बाद में आओगा, पहले तो he is not engaged in supply of service मतलब इसका implication क्या था, इसका implication था कि मैं ट्रेडर हूँ, और मेरे electronic shop है, और electronic shop के साथ मैं आपने service देती, तो खतब, मेरी composition लेवी विड्रा होगी, और इसको मेरा 1.5 crore बाकी है, तो भी composition लेवी विड्रा होगी, उसी वक्त विड्रा होगी, या फिर ये condition दोनों साल में position लेवी किया, अब बात को समझ रहे हो, तो इतना strict clause था, लेकिन बात में उसको सेओ किया गया, कुछ यहाँ पर प्रोविजो टू लाए गई गई, कुछ लिमिट अलाओ की गई, पर उसके उपर मैं special discussion बात में लूगा, आगे के pages पे लूगा, आप मेरी बात समझ रहे हो, लेकिन हाँ, जितना सेओ किया है, उतने तक ही आप service दे सकते हो, रेस्टोरन और कैटरिंग यह supply of service है, उसको देड करोड का limit दिया है, प्लस प्रोविजो टू में कुछ limit तक सेओ किया गया है, उतना service आप दे सकते हो, इसके अलावा आप एक रुपे का भी service नहीं दे सकते है, ठीक है, तो ना previous year में, previous year में दिया होगा, तो current year में composition लेवी नहीं मिलेगी, और previous year में नहीं दिया, इसलिए आपने composition लेवी आप कर ली, तो current year में जिस दिन भी आपने वो supply of service किया, तो उसी दिन आपकी composition लेवी बिड्रो हो जाएगी, इसलिए बटा, 10-1 का जो clause A था manufacturer clause B था restaurant, rocketry और clause C था other supplier, वो other supplier वे trader ही लिये जाते है, उसका meaning आता है कि वो trader लिये जाते है, क्योंकि अगर वो service दे रहे होगे, service provider तो उसमें नहीं आ सकते, क्योंकि अगर वो service दे रहे होगे, तो 10-1 की composition scheme नहीं ली जाएगी, इसलिए हम उसको इस तरह से interpret करते है, कि other supplier मतल नहीं किया होगा, हाँ, अब मैं इसका discussion यही रोकता हूँ, इससे जादा नहीं, बस अभी इतना ही दिमाग रखना कि वो service नहीं दे सकता है, एक बार पूरा 10-2 खतम कर लो, फिर इसका special discussion है वो कि इतने लिमिट तक service दे सकता है, proviso 2 क्या कहती है, क्या नहीं कहती है, इसके हम बाद में special discussion करेंगे, ठीक है, यहाँ पर, यह एग्जाम्पल में बाद मी पढ़ोगा, discussion को यही रोकता है, ठीक है, बी, बी का restriction समझ लो, he is not engaged in making supply of goods which are not leviable to tax under this act, मतलब non-taxable supply, मतलब यहाँ बटा, non-taxable supply, ठीक है, तो he is not engaged in making any supply of goods which are not leviable to tax under this act, ठीक है, मतलब अगर वो non-taxable supply करता है, तो composition लेवी उसको नहीं मिलेगी, अगर previous year में उसने यहाँ petrol, diesel वगरे supply किया होगा, तो composition लेवी नहीं मिलेगी, अगर इसको बड़ाता हो, प्रिवेस एर का जब एग्रिगेट टनोर निकाला जाएगा, एग्रिगेट टनोर मतलब अलोर इंडिया पैन बेसिस, पूरे इंडिया में अंडर सेम पैन उसने कहीं पेट्रोल डिजल सप्लाई किया होगा, तो composition लेगी, मतलब उसके एग्रिग इंडिया जाएगी और प्रॉस्पेक्टिव ले नॉर्मल टैक्स दिन अपड़ेगा, और इस तरपर देड करोर क्रॉस नहीं होगा, नहीं, बात खतम, अगर तुने नॉन टैक्सेबल सप्लाई देड करोर के पहले कर दिया होगा, तो composition स्कीम नहीं मिलेगी, ठीक है, तो द तो देखो, पहले वो supply-up service नहीं कर सकता, except otherwise saved under subsection 1, कुछ service दे सकता है, इसका discussion बाद में करें है, दूसरा वो non-taxable supply नहीं कर सकता है, अगर उसे composition ले ले तो, तिसरा, example आपर सकते होगा, तिसरा, he is not engaged in making interstate outward supplies of the goods, हाँ, आपको याद होगा तो मैंने last turnover in state मैं आपको कहा था कि वो non-taxable supply करता है, तो composition levy मिलती नहीं, इसले वो turnover in state में non-taxable supply होगा, तो relevant ही नहीं, while calculating the payment of tax क्यों, क्योंकि उसका composition levy मिलती नहीं, next, वो interstate outward supply भी नहीं कर सकता, और interstate also includes export, interstate export को भी माना जाता है, also includes export, ठीक है, तो यहाँ पर, जहां तक देखा जाए, interstate outward supply नहीं कर सकता है, इसका मतलब क्या, वो interstate inward supply कर सकता है, समझ लो मैं composition dealer हूँ, और अगर मैं composition dealer हूँ तो मैं बहार से purchase कर सकता हूँ, बहार से purchase कर सकता हूँ, मैं बहार बेच नहीं सकता हूँ, यह condition message देती है कि यह retailers की है, जो local state में business करते है, जो ओकि यहाँ पर, national or international level पर business करते हूँ, उनके लिए composition ले भी नहीं है, यह purely retailer को धान में रखते हूँ है, तो वो interstate outward supply नहीं कर सकता है, interstate inward supply कर सकता है, नीचे मैं ने दिया है, comment में, invert supply कर सकता है, खरीच सकता है, बेच नहीं सकता है, interstate outward supply of goods, ठीक और service जो है, यहाँ, interstate outward supply of goods के लिए है, अगर वो service दे रहा है, रेस्टोर्न कैटरिंग है, रेस्टोर्न कैटरिंग है, रेस्टोर्न कैटरिंग वो other place में service दे रहा होगा, तो वर्ट से तो यह पता चलता है, कि service को your restriction applicable नहीं है, जितने भी permissible limit में service दे रहा है, मैं आगे प restriction स्रिफ goods पे, सर अच्छे से नहीं समझ में आगा है, थोड़ा रुख जाना, क्योंकि वो service का clause 10% या 5,00, वो हमारा पेंडिंग है, उसमें और अच्छे से समझा होगा, तो वर्ट से यह समझ में आगा है, कि restriction स्रिफ goods पे, service पे नहीं है, वो interstate service दे सकता है, अगर within permissible limit opinion है, मैंने author's opinion यहाँ पे दिया है, ठीक है, तो वो interstate outwards supply नहीं कर सकता, उसके बाद में D clause, he is not engaged in making any supply of goods through an ECO, who is required to collect tax under 52, N-A TCS, 52 मतलब TCS, TCS, हाँ, यह next condition देखो, C condition आँने देखा, D condition यहाँ पे देखो, D condition यहाँ देखो, D condition यहाँ, कि अगर आप अपना supply, S-C-C-O के थू कर रह हो, electronic commerce operator, मतलब Amazon हुआ, यह फिर Swiggy हुआ, यह फिर कोई ऐसा ECO, तो आप अपना supply, तो आपको composition scheme नहीं मिलेगी, और ऐसे SEO के through कर रहे हो, जो TCS काटेगा, तो फिर आपको composition scheme अब मेरी बद्धान से सुनना, उन्होंने हर SEO को मना नहीं किया है, यहाँ वोई SEO को मना किया है, जो TCS काटेगा, आगे जब मैं section 52 पढ़ा होगा, तो हर SEO को TCS काटना जरूरी नहीं है, उनकी कुछ conditions है, और वो condition में जो fit होता है, उनको ही TCS काटना जरूरी है, तो समझ लो मै मैं एक ट्रेडर हूँ, और मैं अपने सेल के लिए Amazon यूज कर रहा हूँ, और Amazon मेरा TCS काट रहा है, Amazon मेरा TCS काट रहा है, तो फिर मैं composition scheme नहीं ले सकता हूँ, इंडारेक्ली गवर्मेंट का यह कहना है, कि अगर आपको composition scheme चीए, तो ऐसे ही SEO का use मत करो, जो आपका TCS काटे का, उसको TCS काटने के लिए आप normal tax पे रोना जरूरी है, यह समझ में आया, तो देखो, कितनी conditions हम ने देखी, कि आप service में इंगेज नहीं होने चीए, except, save otherwise, दूसरी condition, यहाँ पर क्या देखा हमने, तो यहाँ पर दूसरी condition में देखा कि आप non-taxable supply में इंगेज नहीं ची जो TCS काटेगा, अगर आपने पिछले साल ऐसा supply किया होगा, तो वो situation में आपको current year में composition scheme नहीं मिलेगी, और current year में, okay, जब भी आप यह supply करोगे, come on, current year में जैसे आप यह supply करोगे, उसी दिन composition scheme विड्रॉ हो जाएगी, लेकिन, again, मेरा interpretation है, यह सिफ supply of goods को applicable है, मतलब, अगर restaurant catering होगा, तो मेरा यह opinion है कि composition लेवी मिल सकती है, क्योंकि words अगर पड़ते हो, तो words सिफ supply of goods को applicable है, यहाँ पे, तो और restaurant और catering supply of goods नहीं, यह supply of service में आता है, इसलिए वो issue use कर सकते है, ऐसा मेरा मानना है, वो interest rate कर सकते है, यह मेरा मानना है, I repeat, यह मेरा मानना है, अभी तो कोई clarity उसके पर नहीं है, ठीक है, तो यहाँ पे, issue का supply का restriction दिया हुआ है, अगर आप next page पे आते हो, हाँ, he is not a manufacturer of such goods, as may be notified, underline, not a manufacturer of such goods, as may be notified, by central government, हाँ, कुछ goods के manufacturer को composition ले भी नहीं मिलेगी, मतलब, पहला देखो, notified किया हुआ है, ice cream, and edible ice, whether or not containing cocoa, पान masala, aerated water, और tariff heading 24 के goods, like tobacco and manufactured tobacco, देखो, टोबैको पे composition ले भी नहीं दे रहे है, समझ में आ रहा है, क्योंकि टोबैको पुबिकली डॉम, okay, dominated goods है, तो उस पर composition ले भी क्यों दे, गोवर्मेंट अपना revenue क्यों सैक्रिफाय कर रहे है, तो वो manufacturer, जो tobacco manufacture कर रहे या तोबैको सब्स्टिटूट्स मैनिफेक्चर कर रहे है, यानि सिग्रेट मैनिफेक्चर कर रहे है, तो उनको composition लेवी नहीं दे जाएगी, जैसे income tax में, winning from horse races, एक रुपे से taxable है, वैसे ये भी, okay, आपको normal scheme ही रहेगी, ये डिलर, इवंदो इनका टन और, okay, पिसले साल सेड करोड की नीछे पर इनक smartphone चेम नहीं दे जाएगी, ठीक है, अगर आप aerated water, ariated water मतलभ मतलब mineral water मैनिफेक्चर कर जिएो तो आपको composition scheme नहीं दे जाएगी, पान मसाला हो, तो composition scheme नहींदी जाएगी, तो इस्टिम मैनिफेक्ट्छर हो सेHaul, come on, आप ऐस्टिम मैनिफेक् करना पड़ेगा, एक्जाम में आ सकते हैं, आइस्क्रीम और इडिवलाइस, इडिवलाइस होगा, वेदर कंटेनिंग कोको और नॉट, उनको कंपोजिशन ले भी नहीं है, सर आइस्क्रीम या इडिवलाइस के लिए लॉजिक क्या है, उसका कोई लॉजिक मेरे पास नहीं है क्योंकि मैंने बहुत कुछ पढ़ लिया पर लॉजिक मेरे पास अभी तक नहीं मिला, हाँ, पान मसाला समझ सकता हो, पब्लिकली डॉमिनिटेड गूड से, एरिएटेड वाटर, इसको ये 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 प्रॉफिट मेकिंग है, और ये वाटर जो है, जनरली रीच क्लास ये मैनिफेक्टर को रोका है, अब थोड़े देहन से सुनना, मैं बहुत इंपोर्टन स्रेटमेंट देने जा रहा हूँ, यहाँ पर जो रिस्टिक्शन है, अनली अन मैनिफेक्टर है, मतलब क्या, मतलब अगर ट्रेडर होगा, ये रिस्टोरेंट कैटरिंग होगा, ट्रेडर को कमपोजिशन ले भी मिल जाएगी, ओके, शिर्फ रिस्टिक्शन किसको है बेटा, मैनिफाक्टर को, तो नह यहाँ बड़ा इंपोर्टन है, वैसे मैंने कमेंट में दिया है, रिस्टिक्शन इस नाट अप्लिकेबल टू, ये रिस्टिक्शन इस नाट अप्लिकेबल ट ट्रेडर, ट्रेडर ये दे सकता है, और रिस्टोरेंट और कैटरिंग, रिस्टोरेंट वगेर आइस्क्रीम दे सकते है, एरियतिर वाटर दे सकते है, और कैटरर्स, एक्सेटरा, तो इनको ये रिस्टिक्शन अप्लिकेबल ली है, इस रिस्टिक्शन अप्लिकेबल टू क इसके पर डिसकेशन नेक्स सेशन पर करेंगे, CTP और NRTP करेंगे, तो यह हमने 10-2 की कंडिशन्स देखी, फटाफाटे करेंगे, मैरे साथ रिवाइस करो, तो, manufacturer, trader या restaurant catering, यह कोई दूसरी service प्रोवाइड नहीं कर सकते, except इनको जितना अलाव किया है, वो अलाव प्रोविजोर 2 में किया है, हम बाद में देखेंगे, दूसरा, यह non-taxable supply नहीं कर सकते, इंडिया में कहीं पे भी, कि वो non-taxable supply नहीं कर सकते, तिसरा, वो interstate आउट वो ऐसे इस यो के थूप्लाइर नहीं कर सकते, जो 52 काट रहा है, 52 में TCS काट रहा है, और next, यहां पर वो नोटीफाइड गूट्स के मैनिफाक्शरर होगे, यह नोटीफाइड गूट्स के मैनिफाक्शर होगे, तो आपको कमपोजिशन लेवी नहीं मिलेगी, यह CTPP और यह CTPP के सप्लाइड की होगे, तो करेंट यह में आपको कमपोजिशन लेवी नहीं मिलेगी, और करेंट यह में जिस दिन भी आपने ऐसा सप्लाइड कर दिया, उसी दिन आपकी कमपोजिशन लेवी विड्रो कर ली जाएगी, I hope you understood, तो यह था रिगार्डिंग टू यहां मार्क नोट दे रहा हूं, यहां पर, तो यह नोट्स, ठीक, यहां हमारा सेशन, हम यह दिस्कुशन एंड करते हैं, okay, चलिए आपके लिए एक इंपॉर्टन अनॉंस्मेंट, अभी COVID-19 के सिचुएशन में, दान से सुनियेगा, मैंने, यहां पर, कमपोजिशन स्किम की मार्क नोट आज में डालूंगा, जो भी मैंने डिस्कुशन किया, मार्क नोट आज में डालूंगा, दो लेक्ष्यर रिकॉर्ण आज नहीं, कल, तब तक आप नोट बुक में लिख लेना, क्योंकि जब तक यह चप्टर खतम नहीं होगा, मैं मार्क नोट नहीं डाल सकता, पर यह मैं कड़ ला लोगा, और बागी बचेवी मार्क नोट मैं, कल रात तक सभी चप्टर की, इन्टोड़क्शन से लेके, सप नहीं पड़ेगी, तो कल, आपको पूरी कम्प्लीट आज आएगी, यह चाप्टर की पहले मैं अपलोड कर दूगा, तो आप फोल्डर दीख जाएगा, उपको, GST मार्क नोट का, तो वो GST मार्क नोट का फोल्डर से यह चाप्टर की आपने पहले डाउनलोड कर लेना, इसके दो टोटल सेशन आएगे, कम्पोजिशन स्कीम के, यह सेशन आज का था, और दूसरा सेशन, दूसरा सेशन जो आएगा बेटा, मैं आज रात को अपलोड करूगा, यह कल सुबे मॉर्निंग तक अपलोड हो जाएगा, पुराने अभी उनके खतम नहीं हो, उनके लिए तो कोई प्रॉबलम नहीं है, पर जो रेगूलर बेशिस पर देख रहे है, तो आपको कल से में दो-दो लेक्शर अपलोड करना चालो कर दूगा, ठीक है, आज का लेक्शर अभी इतना हैगा, कल से फिर आपको दो-दो ले का regarding to composition levy ठीक है यहां रुकते है आगे का discussion हम next session में continue करेगे दन